Hello everyone, very good morning, good afternoon, good evening. आप जब भी इस लेक्चर को देख रहे होंगे। सो गाइस, आज हम शुरू करने जा रहे हैं chapter number 3, prospectus and allotment of securities. ये हमारे ब्रह्मास्त्र सीरीज का चैप्टर नंबर 3 है और कंपनीज एक्ट का भी चैप्टर नंबर 3 है। इसके अंदर टोटल दो पार्ट्स आपको मिलेंगे चैप्टर 3 के अंदर। चैप्टर 3 में जो पार्ट 1 है वो डील करता है प्रोस्पेक्टस से और अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटीज से, जो कि 23, सेक्शन नंबर 23 से लेके 41 तक चलता है। और जो पार्ट 2 है वो एक्सक्लूसिवली डील करता है प्राइवेट प्लेसमेंट से, जो कि सेक्शन 42 के अंदर है और बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां पे मैंने लिखा हुआ भी है। हम स्टार्ट भी सेक्शन 42 से ही करने वाले हैं। थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन जरूर दूंगा चैप्टर से, चैप्टर के बारे से, और उसके बाद मैं आपको सीधा सेक्शन नंबर 42 पे लेके जाऊंगा क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नोट्स जो हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे एज यूजुअल। और मैं उम्मीद करता हूं कि अब तक के जितने लेक्चर यानी कि चैप्टर 1, चैप्टर 2 आपको बहुत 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 पसंद आए हैं। अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक करके गुरु दक्षिणा जरूर दें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और नीचे कमेंट में अपनी भावनाओं भी जरूर व्यक्त करके जाइएगा। ठीक है जी। अब चैप्टर नंबर 3 की क्या अप्रोच रहेगी तो मैं बताना चाहता हूं कि रीसेंट अमेंडमेंट इस पे एज सच कोई नहीं है। छोटे-छोटे कुछ हैं, शब्दों का खेल है, लेकिन उतना उनका मटेरियल अमेंडमेंट नहीं है, रेलिवेंस नहीं है उसका। रहते रहते जब चैप्टर करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। इसकी अप्रोच ऐसे रहने वाली है कि सबसे पहले अपन प्राइवेट प्लेसमेंट करने वाले जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेक्शन नंबर 39 एंड 40 मैं बताना चाहता हूं। देखो ये तो पार्ट 2 में कवर हो जाएगा, ये तो पार्ट 2 में कवर हो जाएगा, और ये वाला जो है ये पार्ट 1 जो है इस चैप्टर का सेक्शन 39 और 40 पार्ट 1 की जान है। मतलब अगर मैं बोलूं कि ना उस पूरे पार्ट 1 की जान किस पे बसती है, यानी कि what is the substance, what is the material things on that part 1 is section number part 1। 30 से 40 वाला जो सेक्शन है वो उसकी मटेरियल थिंग है। अंडरराइटिंग कमीशन सेक्शन 40 में ही कवर होता है सब सेक्शन 6 के अंदर, वो करेंगे। Misstatement in prospectus section 34, 35 and irregular allotment. इतने ही टॉपिक इस पे रेलिवेंट है मेरे अनुभव से। पिछले पास्ट एग्जाम एमटीपी आरटीपी अगर आप देखेंगे तो आपको इन्हीं का ही रेलेवेंस मिलेगा, यही क्वेश्चन आपको दिखेंगे अलग-अलग तरीके से। मेरी पूरी कोशिश ये है इस चैप्टर के अंदर कि मैं आपको नस पकड़ा दूं हर जगह की, ताकि किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आए आप उसको अच्छे तरीके से टैकल कर पाए।
अब आज की जो चैप्टर की मेरी अप्रोच है ना, ये चैप्टर में मैंने इतने बेस्ट एफर्ट लगाए हैं अपने सारे चीजें जो फैली हुई थी उसको एक जगह करने की, कि ये चैप्टर जब आप कर लोगे इस लेक्चर के बाद तो आपका जो जाले जमे होना या, या कुछ होगा कि कहीं कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, कुछ नहीं हो रहा, वो सब ब्रश अप हो जाएगा। आपको बस शांति से मेरे साथ लास्ट तक इस लेक्चर में बने रहना। मैं पहले एकदम इंपॉर्टेंट चीजें आपको कराऊंगा, उसके बाद थोड़ी कम, फिर थोड़ी कम, बीच में मैं राइटिंग प्रैक्टिस भी कराऊंगा कुछ क्वेश्चंस की। अब जैसे कि मेरे नजर में प्राइवेट प्लेसमेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, फिर 39 से 40 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ऐसे करके एक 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 करके हम लोग लेके जाएंगे। और अमेंडमेंट इस पे ऐसा है नहीं, पेन कॉपी लेके बैठिएगा क्योंकि बीच बीच में जो भी मैं नोटिंग करवाऊंगा, कुछ क्वेश्चंस के मैं क्रक्स लिखवाऊंगा आपको, कुछ के मैं प्रॉपर क्वेश्चंस लिखवाऊंगा, कीवर्ड्स मार्क करवाऊंगा, तो ये आपको लेके बैठना है। इतना करने के बाद आपको बहुत अच्छा खासा कॉन्फिडेंस इस पे आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई और बहनों। पहला क्वेश्चन जो कि जनवरी 21 में 4 मार्क्स का आया हुआ है, ध्यान से इसको समझ के लीजिएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है और यहीं से आपकी सारी चीजें शुरू हो जाएगी। क्वेश्चन में जाने से पहले, डायरेक्ट जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा चैप्टर के बारे से इंट्रो, इंट्रोड्यूस कर देता हूं। चैप्टर नंबर 3 जो मैंने बताया दो पार्ट पे डिवाइडेड है। सेक्शन नंबर 23 से ये शुरू होता है। सेक्शन नंबर 23 जो है ये बात ही करता है public offer and private placement की। अब इसको शुरू करने से पहले आपको पता होगा कि भाई कोई भी कंपनी है उसको फंड्स की जरूरत होती है, तो सबसे यूजुअल तरीका जो है फंड्स रेज करने का वो होता है शेयर्स, या और जनरल टर्म्स अगर मैं यूज करके बोलूं तो सिक्योरिटीज। दो प्रकार की कंपनी हमारे पास, एक पब्लिक कंपनी, एक प्राइवेट कंपनी। डेफिनेटली आप इस बात से बहुत अच्छे से रूबरू रहे होंगे, रहे भी हैं कि पब्लिक कंपनी जो है वो पब्लिक से पैसा ले सकती है। यानी कि अगर मेरी Arjun Chhabra Tutorial लिमिटेड है, एक पब्लिक कंपनी है, मैं जनता जनार्दन से, जनरल पब्लिक से अपने कंपनी के बारे से थोड़ी जानकारी देके मेरी कंपनी क्या काम करती है, आप मुझे पैसा देंगे तो मैं कहां पर लगाऊंगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा डिटेल देने के बाद, उनको कन्विंस करने के बाद मैं उनसे पैसे ले सकता हूं और वो मेरी कंपनी में जितने पैसे लगाएंगे उतने परसेंट के या उतने हिस्से के हिस्सेदार बन जाएंगे, शेयर होल्डर बन जाएंगे, मेंबर बन जाएंगे। तो पब्लिक कंपनी के पास पैसे रेस करने के कुछ ये तीन तरीके होते हैं। सबसे पहला अपन बोलते हैं कि आप पब्लिक से ही रेस कर लो थ्रू प्रोस्पेक्टस। अब प्रोस्पेक्टस क्या है? प्रोस्पेक्टस सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूं तो जैसे आप किसी कॉलेज में जाते हैं या किसी भी एकेडमिक इंस्टीट्यूट में जाते हैं या किसी कार वाले शोरूम में जाते हैं तो आपको एक ब्राउशर या प्रोस्पेक्टस था दिखाते हैं जिसपे उनके कार के बारे से या उनके प्रोडक्ट के बारे से जानकारी होती है, प्राइस होता है। हर हर कॉलेज के अंदर भी मिलेगा कि कॉलेज कितने कोर्सेज ऑफर करता है एक्सेट्रा। वैसे ही आप किसी कंपनी में अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कंपनी का प्रोस्पेक्टस कंपनी का नाम बताता है, उसके डायरेक्टर्स बताता है कौन डायरेक्टर्स है, who are the promoters, company कितने समय से चल रही है, पिछले तीन साल या पांच साल रेलिवेंट फाइनेंशियल ईयर का क्या प्रॉफिट रहा है, क्या टर्नओवर है, कंपनी कौन से ऑब्जेक्ट में काम करती है, यानी कि कंपनी का काम क्या है और कंपनी का आगे विजन क्या है, वगैरह वगैरह, ताकि कंपनी का एक आपको बेसिक ब्यौरा पता चल सके कि कंपनी एक्चुअल में कहां लोकेटेड है, कहां उसका प्लांट है, क्या काम करती है, अब तक कितना टर्नओवर है, और आप ये डिसाइड कर पाए कि आपको कंपनी में पैसे लगाना है कि नहीं लगाना है। तो पब्लिक कंपनी को अगर जनता जनार्दन से पैसे लेने होते तो वो क्या करती है, प्रोस्पेक्टस इशू करती है और सेक्शन 23 से लेके 41 का कंप्लाई करती है। सेक्शन 23 से लेके 41 का कंप्लाई का मतलब पार्ट ए का कंप्लायंस। एक राइट इशू और बोनस इशू है, ये हम शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में कवर करेंगे, दूसरा तरीका है। तीसरा तरीका होता है प्राइवेट प्लेसमेंट, जो अपन बहुत जल्द ही पढ़ने वाले हैं अभी। जब आप प्राइवेट प्लेसमेंट के थ्रू पैसे लेते हो तो आपको पार्ट टू का कंप्लायंस करना होता है। अब एक बार मैं आपको थोड़ा सा प्राइवेट प्लेसमेंट एक सेकंड में बता दूं। प्राइवेट प्लेसमेंट में आप जनता जनार्दन के पास ना जाके कुछ चुनिंदा लोगों के पास जाते हो। अब जैसे कि मैं मेरी बात करूं, मान लीजिए कि Arjun Chhabra Tutorial चाहे प्राइवेट लिमिटेड हो चाहे लिमिटेड हो, प्राइवेट प्लेसमेंट दोनों ही कंपनी कर सकती है। अब मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जो अंकल हैं उनके पास बहुत सारा पैसा है, एक मेरे फ्रेंड है, फ्रेंड के पापा के पास भी बहुत सारा पैसा है, दूर गांव में आउट ऑफ इंडिया कोई मेरे मामा जी रहते, उनके पास भी बहुत पैसा है। मुझे ऐसा लगता है कि यार अगर मैं पब्लिक इशू करता हूं, अगर मेरी पब्लिक कंपनी है, प्रोस्पेक्टस के खर्चे बहुत सारे, आरओसी को प्रोस्पेक्टस फाइल करना पड़ता है पब्लिक को देने से पहले, फाइलिंग फीस रहेगी, किसी प्रोफेशनल से प्रोस्पेक्टस बनवाने पड़ेंगे, एक्सपर्ट की स्टेटमेंट होती है, लॉ का कंप्लायंस पूरा करना पड़ेगा, खर्चे अच्छे खासे आएंगे। क्यों ना जो इतने पैसे वाले लोग मेरे जीवन में हैं मैं उनसे जाके वन ऑन वन जाके पैसे मांग लेता हूं। इसको बोलते हैं मैं अपने शेयर्स को प्राइवेटली जा जाके एक एक को कन्विंस करके प्लेस कर रहा हूं और उनसे पैसे लेके आ रहा हूं, एकदम सरल शब्दों में। ठीक है सर, तो अगर आप प्राइवेट प्लेसमेंट करते हो तो आपको क्या फॉलो करना पड़ता है, सेक्शन नंबर 42 आपको फॉलो करना पड़ता है, यानी कि पार्ट टू आपको फॉलो करना पड़ता है, फॉलो यानी कि कंप्लाई करना पड़ता है। ठीक है, अब मैं बात करता हूं प्राइवेट कंपनी की। जैसे देखो पब्लिक कंपनी के लिए तो तीन रास्ते अवेलेबल है। एक कौन सा, पब्लिक इशू कर लो प्रोस्पेक्टस के थ्रू। पब्लिक इशू यानी कि पब्लिक को शेयर्स दे दो प्रोस्पेक्टस इशू करके, जिस भी पब्लिक को इंटरेस्ट होगा आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने का वो कर लेगी। एक राइट इशू है, शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में इसको समझेंगे चैप्टर नंबर 4 पे। एक प्राइवेट प्लेसमेंट है। प्राइवेट प्लेसमेंट का मतलब मैं आपको बताया, प्राइवेट कंपनी के पास दो ही रास्ते हैं, एक राइट इशू वाला और एक प्राइवेट प्लेसमेंट। प्राइवेट कंपनी भी कर सकती है, इनको भी पार्ट 2 कंप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि सेक्शन नंबर 42 कंप्लाई करने पड़ेंगे। ये बात होती है सेक्शन नंबर 23 की, ठीक है। इससे एक बात अपने को निष्कर्ष निकाल के लिए, अगर कंक्लूजन निकाल के लिए अपन इसका, तो इससे हमको एक चीज समझ में आती है, प्राइवेट कंपनी के पास पब्लिक वाला रास्ता तो नहीं है, क्योंकि आपने प्राइवेट कंपनी की जो डेफिनेशन पढ़ी थी सेक्शन 2 क्लॉज 68 में, वहीं पे लिखा था प्रोहिबिट करती है प्राइवेट कंपनी को, उसके आर्टिकल प्रोहिबिट करते हैं कि आप पब्लिक को सिक्योरिटी इशू नहीं कर सकते। तो पब्लिक वाला रास्ता प्राइवेट कंपनी के पास अवेलेबल नहीं, राइट इशू अवेलेबल है। थोड़ा सा राइट इशू के बारे से भी बता देता हूं, आइडिया एटलीस्ट आपको रहना चाहिए। राइट इशू का मतलब जो हमारे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स होते हैं ना, हम उनको ही बोलते हैं कि भाई तुम हमारी कंपनी में पहले से पैसे लगाए हो, हमको पैसे की और जरूरत है, हम बाहर वालों से ले, इससे अच्छा आप ही हमें दे दो, उसको बोलते हैं राइट इशू। राइट का मतलब एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर का पहला राइट है, जब हम दोबारा कोई शेयर इशू कर रहे हैं उस शेयर्स को लेने का पहला राइट उनका, दैट इज राइट इशू। ठीक है सर, तो प्राइवेट के पास दो तरीके के रास्ते, राइट इशू और बोनस इशू। बोनस इशू अपन शेयर कैपिटल में समझेंगे, और पब्लिक के पास तीन प्रकार के रास्ते हैं। तो इससे ये चीज समझ में आ जाती है कि सर प्राइवेट कंपनी के पास प्रोस्पेक्टस वाला जो वो प्रोविजंस होंगे वो प्राइवेट कंपनी के लिए बने ही नहीं है, क्योंकि प्रोस्पेक्टस वाले जो प्रोविजन है, प्रोस्पेक्टस वर्ड का इस्तेमाल ही तब होता है जब आप पब्लिक के पास जा रहे हो, और पब्लिक के पास जा रहे हो तो आपको वो डॉक्यूमेंट लेके जाना है, तो वो पब्लिक कंपनी जा सकती है। तो प्रोस्पेक्टस से रिलेटेड जितने भी प्रावधान रहेंगे, जितने भी प्रोविजन रहेंगे प्रोस्पेक्टस से रिलेटेड, वो एक्सक्लूसिवली पब्लिक कंपनी के लिए रहेंगे, क्योंकि प्राइवेट कंपनी का के लिए प्रोस्पेक्टस का कोई काम ही नहीं हो, पब्लिक से पैसे ले ही नहीं सकती है। ठीक है सर, यहां तक अपने को बातें समझ में आ गई है। अब मैं थोड़ा सा आपको प्राइवेट प्लेसमेंट के बारे से बताना चाहता हूं। डायरेक्ट मैं आपको जंप करा रहा हूं प्राइवेट प्लेसमेंट में, ध्यान से समझना। वैसे तो मैंने आपको एक हल्का सा जो सरल भाषा में अपने जीवन के बारे से जो एग्जांपल दिया उतने में ही आप समझ गए होंगे, बट फिर भी मैं आपको प्राइवेट प्लेसमेंट के बारे से कुछ चीजें बताता हूं। प्राइवेट प्लेसमेंट और पब्लिक इशू में आप फर्क समझ गए। पब्लिक इशू का मतलब आप सीधा पब्लिक पे जा रहे हो, कोई भी आपकी कंपनी में पैसा लगा सकता है, ना कि आपके नियर डियर, बट जो आपको शायद जानते भी नहीं है, आप उस पे पैसे लगा सकते हो। जैसे बड़े-बड़े रिलायंस, टाटा, महिंद्रा, ठीक है, ये जितनी भी पब्लिक कंपनियां हैं, आप में से कई लोग के जो गार्डियन होंगे, फादर होंगे, मदर होंगे, सिस्टर होगा, बड़ा भाई होगा, बड़ी बहन होंगी, पैसे लगाए होंगे इन कंपनी में। तो क्या मुकेश अंबानी जी या रतन टाटा जी या जो आनंद महिंद्रा जी हैं जो उनके फाउंडर हैं, वो सब जानते हैं क्या? आपके मम्मी को, पापा को नहीं जानते ना, क्योंकि पब्लिक कंपनी कोई भी लगा सकता है। तो पब्लिक इशू की अगर मैं बात करूं तो sale of securities on open market, खुला मार्केट है, जिसको आना है शेयर्स ले जाओ, to any type of investor. जब मैं बात करता हूं प्राइवेट प्लेसमेंट की, तो जो मैंने बताया कि आप चुनिंदा लोगों को, मामा जी को, पापा, दोस्त के पापा को, अंकल को, आप जिसको चाहते हो आप उसके पास प्राइवेटली जाके कि यार मेरी कंपनी में पैसे लगाते, तेरे पास काफी सारे पैसे, मेरी कंपनी को जरूरत है, तो इतने का हिस्सेदार बन जाएगा, तेरा भी फायदा मेरा भी फायदा। तो प्राइवेट प्लेसमेंट में आप अपनी सिक्योरिटीज को, when I, when I use the word security, security एक जनरल वर्ड है जिसपे शेयर्स भी आ जाएगा, इस पे इक्विटी प्रेफरेंस दोनों आएंगे शेयर्स के अंदर, इस पे डिबेंचर्स भी आ जाएंगे, इस पे और तरह तरह की जितनी भी होंगी बॉन्ड भी आ जाएगा, सब आ जाएंगे। सिक्योरिटी एक जनरलाइज जनरल टर्म है, ये सारे स्पेसिफिक टर्म है जो मैंने लिखा है। तो प्राइवेट प्लेसमेंट में आप अपने सिक्योरिटी को small number of selected investor को सेल करते हो, और जो small number of selected person है ना, जो मैं बार बार शब्द इस्तेमाल कर रहा था हिंदी का, चुनिंदा पर्सन, उन चुनिंदा पर्सन को कंपनीज एक्ट 2013 के चैप्टर नंबर 3 में सेक्शन नंबर 42 के अंदर एक नाम दिया है, उस नाम को हम प्यार से बोलते हैं आइडेंटिफाइड पर्सन्स। आप आइडेंटिफाई करोगे पर्सन्स को और उन आइडेंटिफाइड पर्सन को अपनी सिक्योरिटी सेल करोगे, ना कि जनता जनार्दन को। ठीक है सर, समझ में आया? अब प्राइवेट प्लेसमेंट जो है, प्राइवेट प्लेसमेंट जो है, ध्यान से इस बात को समझ के लेना। प्राइवेट प्लेसमेंट सिर्फ आइडेंटिफाइड पर्सन को होगा, ये तो पता चल गया। प्रश्न ये आता है कि सर कौन आइडेंटिफाई करेगा? अब मेरी कंपनी है, बराबर, तो मैंने जैसे आपको बताया अंकल जी, मामा जी, मेरे दोस्त का फ्र-, मेरे दोस्त के पिताजी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब बात यह है मेरे भाई और बहनों, ध्यान से मेरी बात को समझना, डेफिनेटली कंपनी को चलाने वाले कौन होते हैं? कंपनी के, क्योंकि कंपनी का कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस तो है नहीं, तो कंपनी का दिमाग, कंपनी के, कंपनी के जो चलाने के ह्यूमन एजेंट है वो होते हैं डायरेक्टर, जिनको हम कलेक्टिवली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोलते हैं, इंडिविजुअल डायरेक्टर बोलते हैं। तो वो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है ना, वो आइडेंटिफाई करते हैं कि किन किन पर्सन से अपन पैसे ले सकते हैं। अब बात यह आती कि भाई तुम्हारे आइडेंटिफाई करने से तो होगा नहीं, तुम्हारी कंपनी में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर तो होंगे, वो बोलेंगे कि भैया तुम उनसे इतना बड़ा बड़ा पैसा ले रहे हो, उनका इन्वॉल्वमेंट भी हो जाएगा, इनका भी इन्वॉल्वमेंट है, चीजें डाइल्यूट होने लगेगी। तो मान लीजिए कंपनी में 10 लाख रुपए अगर लगे, ऑलरेडी जो शेयर होल्डर है उन्होंने 5 लाख रुपए लगाए हैं, तो 10 लाख में पूरे जो ऑलरेडी शेयर होल्डर है 5 लाख लगाए, तो मिला जुला के उनका 50% का दबदबा है कंपनी में, एक प्रकार से वोटिंग पावर है, एक प्रकार से कंट्रोल है। अब कंपनी कह रही है हमको 25 लाख और चाहिए, बाहर वाले से ले रहे, तो 10 लाख प्लस 25 लाख हो जाएगा 35 लाख। अब 35 लाख में तुम्हारे पास सिर्फ 5% है, तुम्हारा दबदबा डाइल्यूट हो रहा है, कम हो रहा है, क्योंकि बाहर वाले पैसा लगा रहे। तो भाई इनसे भी पूछना पड़ेगा, आपके एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर जो है ना उनसे भी पूछना पड़ेगा। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर पहले खुद आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद आइडेंटिफाई करने के बाद शेयर होल्डर की मीटिंग रखवा के उनसे स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवा के अप्रूव किया जाएगा कि हाँ भाई बोर्ड ने जिन लोगों को चुना है, आइडेंटिफाई किया है, उनको हम भी अप्रूव करते हैं। तो प्राइवेट प्लेसमेंट हमेशा आइडेंटिफाइड पर्सन को होगा, identified person is the keyword. Identify board करेंगे, अप्रूव करेंगे share holder, share special resolution pass करके जीएमए, एसआर का मतलब स्पेशल रेजोल्यूशन जनरल मीटिंग में। ठीक है सर, यहां तक समझ में आया। अब बात आती है एक कॉमन सेंस है, एक समझने वाली बात है। भाई हमने बोल दिया आइडेंटिफाइड पर्सन, तो ऐसे करके तो तुम तो लाखों को आइडेंटिफाई कर लोगे, एक लिस्ट बना लोगे, बोले हमारे मोहल्ले में इतने पड़ोसी हैं, सबके पास भरपूर पैसा है, मोहल्ले के पूरे 400 लोग तो यही हो गए, बोले ये सब पैसा। तो भाई ये तो as good as public type का हो जाएगा कि पब्लिक ऑफर कर लियो, प्राइवेट प्लेसमेंट के नाम से आपने पब्लिक को दे दिया, पूरा मोहल्ला, पूरा बाड़ा, पूरे टाउन को ले ले रहे हो। तो लॉ मेकर ने इस चीज को समझते हुए बोला आइडेंटिफाइड पर्सन को आइडेंटिफाई करने की भी एक लिमिट होगी। तो लॉ मेकर ने, यानी कि पार्लियामेंट में जब ये एक्ट बना तो उनने बोला identified person shall not exceed 50, ये लॉ मेकर ने बोला। और बोले हायर अमाउंट एज प्रिस्क्राइब, बोले हम तो बोल रहे हैं कि 50 ही होना चाहिए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट हम तुमको पावर देते हैं कि तुम इस 50 को कल को जरूरत पड़ने पे बढ़ा भी सकते हो, तो और हायर अमाउंट एज प्रिस्क्राइब। तो लॉ मेकर ने सेंट्रल गवर्नमेंट को खुद पावर दे दिया कि भाई हम 50 बोल रहे हैं, तुमको कल को लगे बढ़ाने की जरूरत है तो बढ़ा लेना। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपना पावर इस्तेमाल किया और उस 50 की लिमिट को 200 कर दिया। तो अभी करंट लिमिट जो है वो 200 है। ठीक है, ये 200 कैसे आया भाई? लॉ मेकर ने ही सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दिया कि तुमको जरूरत लगे तो बढ़ा लेना। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को जरूरत महसूस हुई और उनने इसको 200 कर दिया। तो करंट लिमिट हमारी कितनी है? 200। ये रूल्स में, हाँ, ये रूल्स में, कौन से रूल्स में ये भी समझेंगे, लेकिन फिलहाल एक आप बेसिक अंडरस्टैंडिंग इसकी ले लो, 200। ठीक है जी। अब मेरा पॉइंट ये बेटा ध्यान से इसको समझना, ये जो 200 की लिमिट है, अब 200 की लिमिट है ना, जैसे मैंने आपको बताया कि सिक्योरिटीज के अंदर ये सारी चीजें आती है।
ठीक है, तो ये जो 200 की लिमिट है ना, सीलिंग बोलते हैं इसको, ceiling, the keyword will be ceiling. Ceiling यानी कि इसके ऊपर आप नहीं जा सकते, जो अपन बार बार लिमिट यूज कर रहे हैं उसकी जगह कीवर्ड यूज करेंगे सीलिंग। तो ये जो 200 की सीलिंग है ना, ये इंडिविजुअल सिक्योरिटी के लिए, इंडिविजुअल सिक्योरिटी, इंडिविजुअल सिक्योरिटी का मतलब ये होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने 200 लोगों को आइडेंटिफाई किया, आपके शेयर होल्डर ने अप्रूव भी किया और आपने इनको इक्विटी शेयर्स दे दिए, प्राइवेट प्लेसमेंट में अलॉट कर दिए। अब आपके ना कंपनी को और पैसे की जरूरत है तो उनने फिर से 200 लोगों को आइडेंटिफाई किया और उनको इस बार प्रेफरेंस शेयर्स दे दिया। तो पॉइंट टू बी नोटेड जज साहब कि जो 200 की सीलिंग है ये इंडिविजुअल सिक्योरिटी के लिए, और जैसे कि आपने बोला, क्या बोला कि भाई हमने 200 को आइडेंटिफाई किया और 200 को आइडेंटिफाई करने के बाद हमने इक्विटी दे दिया, तो इक्विटी के लिए 200 की सीलिंग अब खत्म हो चुकी है। अब तुम बोलो कि हम 50 लोगों को और इक्विटी देना चाहते प्राइवेट प्लेसमेंट में, नहीं दे सकते। हाँ, प्रेफरेंस शेयर्स का आपने अभी तक इस्तेमाल नहीं किया है, आप 200 लोगों को आइडेंटिफाई करो, प्रेफरेंस दे दो उनको। अब इक्विटी की सीलिंग खत्म, प्रेफरेंस की सीलिंग खत्म, डिबेंचर्स हैं अब। अब तुमने फिर 200 लोगों को आइडेंटिफाई कर लिया और बोले कि ना हम इनको इक्विटी देना चाहते हैं, हम बोलेंगे भैया 200 की उसका खांचा भर गया, बोले प्रेफरेंस देना चाहते, बोले उसका भी खाता भर गया प्राइवेट प्लेसमेंट में, तो बोले क्या कर, बोले डिबेंचर दे दो, तो तुमने 200 को डिबेंचर दे दिया। तो पॉइंट ये बेटा, ये 200 की लिमिट ब्लैंकेट लिमिट नहीं है कि तुम कोई भी प्रकार की सिक्योरिटी इश्यू करो टोटल 200 ही होने चाहिए। तुमने मान लो 50 इक्विटी किया, 50 प्रेफरेंस किया, 50 डिबेंचर किया, 50 बॉन्ड किया, ऐसे करके 200 हो गए। ये सब प्राइवेट प्लेसमेंट में था। लेकिन ऐसा, ऐसा नहीं है कि ये ब्लैंकेट लिमिट नहीं है, ऐसे चद्दर जैसे नहीं ऊपर 200 हो गया हम मिला जुला के जितनी भी सिक्योरिटी थी, नहीं। आप इक्विटी के 200 कर सकते हो, प्रेफरेंस के 200 कर सकते हो, डिबेंचर के 200 कर सकते हो, बॉन्ड के 200 कर सकते हो। ये 200 की सीलिंग इंडिविजुअल सिक्योरिटी में एप्लीकेबल है, ब्लैंकेट एप्लीकेबल नहीं है। ब्लैंकेट यानी कि ओवरऑल नहीं है, इंडिविजुअल सिक्योरिटी। ठीक है सर, समझ में आया सर, ये भी समझ में आया, आइडिया लगा सर। सर ये जो 200 की लिमिट है ये क्या लाइफ टाइम लिमिट है? नहीं, एक फाइनेंशियल ईयर की, 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च जो फाइनेंशियल ईयर होता है वो 200 की लिमिट उसमें। मान लो आपने इस बार एग्जॉस्ट कर लिया एक फाइनेंशियल ईयर में, अब नया फ्रेश फाइनेंशियल ईयर आ रहा है, फिर 200 कर लो इक्विटी प्रेफरेंस ऐसा। तो ये जो 200 की सीलिंग है ये एक फाइनेंशियल ईयर की है। ठीक है सर, समझा। अब बात सुनना, ये 200 की जो सीलिंग है इसमें हम किसको नहीं काउंट करेंगे, बिल्कुल ध्यान से समझना। एक्सक्लूड लिखा है मैंने, ये individual limit for each kind of security तो समझ गया, एक्सक्लूड करा जाएगा। एक्सक्लूड किसको करेंगे, यानी कि जब आप 200 की सीलिंग को ध्यान पे रखते हुए काउंट करेंगे ना कि हाँ अभी 150 हो गया, 50 और बचे हैं, तो ये 200 की सीलिंग में किसको आपको इंक्लूड रखना है, यानी कि किसको आप काउंट करोगे और किसको आपको एक्सक्लूड रखना है, किसको आप काउंट नहीं करोगे। ऑल्दो वो पैसे लगाएँगे लेकिन आपको उनको काउंट नहीं करना है। तो एक्सक्लूड आपको करना है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को। और now who are qualified institutional buyer, ध्यान से इसको समझ के लेना। इनको ना SEBI, securities exchange board of India, इनको प्रिस्क्राइब करती कि कौन है। पहले तो इसका मतलब समझो, नाम से ही समझ में आ रहा है कि ऐसी कोई संस्था है जो जिसका काम ही इन्वेस्ट करने का। एग्जाम्पल के तौर पे सेबी ने जिसको जिसको प्रिस्क्राइब किया, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, इनका काम ही इन्वेस्ट करने का है, ठीक है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, इनका काम ही इन्वेस्ट करने का है। पब्लिक फाइनेंशियल इन्वेस्टर, काम ही इन्वेस्ट करने का है। जितने भी बैंक्स हैं, जितने भी म्यूचुअल फंड्स हैं, म्यूचुअल फंड्स कंपनी होती है ना जो आपके पैसे को शेयर्स पे लगाती है, तो भाई इनका तो काम ही है ना, they are qualified for that purpose only, उनका काम ही इन्वेस्ट करने का है। तो जो ऐसी संस्थाएँ हैं, जो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जिनका काम ही अलग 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 सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करने का है, लॉ मेकर ने उनको एक वर्ड दिया है कि that they are qualified institutional buyer. एक संस्था है जो कि क्वालिफाइड है, कहां से क्वालिफाइड है? सेबी, कोई रेगुलेटरी बॉडी ने उनको कुछ सर्टिफिकेशन देके अलाउ किया है कि हाँ भाई आप इन्वेस्ट कर सकते हो, तो they are qualified institutional buyer, उनका काम ही है। तो भाई जिसका जो काम है इन्वेस्ट करने का, आप उनको ही काउंट कर लोगे तो कब कभी कभी क्या होगा आपको पता है क्या, ऐसा हो जाएगा कि कंपनी बोलेगी नहीं नहीं भाई आप लोग क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को हम मौका नहीं देना चाहते, आप लोग क्या है भाई हर बार आ जाते हो इन्वेस्ट करने के लिए, हमारे जो इंडिविजुअल है ना छोटे छोटे इन्वेस्टर, हमारे को अपने लोगों से पैसे लेने हैं। तो अब क्या होगा, इसकी वजह से जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं उनका धंधा भी तो चौपट हो रहा है, काम ही वही है लेकिन सीलिंग लिमिट में काउंट कर रहे हैं तो कंपनी उनको अलाउ नहीं कर रही है। अच्छा, लॉ मेकर ने इसमें बुद्धि लगाई और बोले इनको काउंट मत करना, दोनों का भला हो गया। कंपनी बोलेगी चल भाई तू काउंट भी नहीं हो रहा है, तेरे से भी ले लेंगे, इंडिविजुअल को भी मौका दे देंगे, वो भी खुश, हम भी खुश, इंडिविजुअल भी खुश, बहुत बढ़िया हो गया। तो इसको इनको काउंट नहीं करना। फिर कंपनी के जो एम्प्लॉइज हैं उनको काउंट नहीं करना है, जिनको हम इसोस स्कीम के हिसाब से शेयर्स अलॉट करते हैं। ESOS scheme, employ stock option scheme. Sir ESOS क्या है सर? इसोस इज ऐसा होता है कि कंपनी के डायरेक्टर हो गए, कंपनी के जो एम्प्लॉइज हो गए, उनको हम क्या बोलते हैं पता है क्या, कि भाई कंपनी ना भविष्य में सिक्योरिटीज इशू करेगी, मान लो भविष्य में इश्यू होगी, फॉर सपोज, अ, 250 से लेके 300 की रेंज में एक शेयर का प्राइस रहेगा। हम आपको आज एक ऑप्शन दे रहे हैं, विकल्प दे रहे हैं, आप चाहो तो जो भविष्य में हम 250 से 300 रुपए में शेयर्स इशू करेंगे, आप उस शेयर्स को आज 150 में बुक कर सकते हो। मिलेगा तभी 150 रुपए का विकल्प ले लो, 150 रुपीज का विकल्प ले लो, ऑप्शन ले लो। तो आज अगर आप वो ऑप्शन लेके एक्सरसाइज करोगे, मतलब आज, आज आप विकल्प ले लो, ऑप्शन ले लो कि हाँ भाई भविष्य में जब होगा ना तो मैं लूंगा 150 में, जबकि भविष्य में वो 250 से 300 की रेंज में रहेगा, लेकिन आज आपने विकल्प ले लिया। अब जब कल को वो इश्यू होगा, आप उस विकल्प को एक्सरसाइज करोगे, इस्तेमाल करोगे, उस ऑप्शन को इस्तेमाल करोगे। Option is nothing but a right given to a employees of the company और director of the company. Right है, क्या राइट है? जहां जो शेयर 250 से 300 रुपीस का रेंज करेगा इन फ्यूचर, आपका राइट है कि आप उसको 150 पे ले सकते हो। तो आज आप एक राइट खरीद लेते हो, बराबर है क्या? तो बोले उनको भी नहीं गिनना है जो एम्प्लॉइज ऑफ द कंपनी जो इसोस स्कीम के हिसाब से कोई शेयर्स लिए हुए हैं, बराबर है क्या? उनको भी नहीं गिनोगे। क्यों? अरे भैया एम्प्लॉइज को तो हम जानबूझ के शेयर्स देते हैं कंपनी के, ताकि उनको पता है हम जितना अच्छा काम करेंगे कंपनी बढ़ेगी तो हम भी बढ़ेंगे। अब एक कंपनी में भाई कितने हजारों एम्प्लॉय होते हैं, एक प्राइवेट छोटी सी कंपनी में भी बहुत सारे एम्प्लॉय होते हैं, उनको भी नहीं गिनना है। लॉजिक समझ में आ गया सर, ठीक है। मैं कुछ एक्स्ट्रा डिटेल दे रहा हूं आपको इसका, आपको लग रहा होगा ये शायद रेगुलर लेक्चर के जैसा है, बट आप विश्वास मानिए रेगुलर कुछ और अलग ही लेवल का होता है। रेगुलर लेक्चर का तो मतलब ये हार्डली 10% होगा जो मैं आपको करवा रहा हूं। लेकिन क्यों इतना थोड़ा सा समय दे रहा हूं, क्योंकि टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आ जाएगा तो आपको सारी बारीकी क्लियर होनी चाहिए, आंसर भी इसका लिखवा के लूंगा तो दिमाग में बैठा रहेगा ये, ठीक। अब बात को सुनना, मान लीजिए कंपनी ने कोई भी नॉन कंप्लायंस किया, अगर कोई भी नॉन कंप्लायंस किया का मतलब इंडिविजुअल सिक्योरिटी की जो 200 की सीलिंग है, 200 से ज्यादा आइडेंटिफाइड पर्सन हो गए, तो मान लिया जाएगा कि ये प्राइवेट प्लेसमेंट नहीं है, ये पब्लिक ऑफर है। और जब इसको मान लिया जाएगा कि ये पब्लिक ऑफर है, तो पब्लिक ऑफर से रिलेटेड जितने भी प्रोविजन होते हैं कंपनीज एक्ट के अंदर, जो सेक्शन 23 से लेके 41 तक है, सब आपके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएंगे और सब आपको कंप्लाई करना है, नहीं करोगे तो उनके इधर भी पेनल प्रोविजन है, आपकी समस्याएं बढ़ जाएगी। तो ये एक प्रकार का पनिशमेंट है कि अगर तुमने कुछ भी नॉन कंप्लायंस किया, हम इसको मान लेंगे कि क्या है ये पब्लिक ऑफर। और ऐसा नहीं कि सिर्फ आपने लिमिट बढ़ा दी, 200 कर दी, तो आगे और भी बहुत सारे प्रोविजन है, आपको इसका एक रिटर्न फाइल करना पड़ता है, आरओसी को रिटर्न भी अगर टाइम से फाइल नहीं किया, कुछ भी नॉन कंप्लायंस किया, माना जाएगा कि ये पब्लिक ऑफर है।
और पब्लिक ऑफर के जितने भी प्रोविजन है वो आपके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएंगे। ठीक है सर, यहां तक की बातें हमको समझ में आ गई है। अब इतना समझने के बाद ना बेटा, अब मैं आपको लेके चलता हूं और अब मैं आपको ये क्वेश्चन करवाता हूं, क्योंकि अब ये आपको क्वेश्चन थोड़ा समझ में भी आएगा। पहले मैं सीधा क्वेश्चन बता देता, आपको रहता अच्छा क्या प्राइवेट प्लेसमेंट क्या होता है कैसे, अब समझेगा, ध्यान से समझना। सीडीएस लिमिटेड कंपनी है जो कि प्लान कर रही है प्राइवेट प्लेसमेंट करने का, चुनिंदा लोगों को चूज करके पैसे लेने का। उसका जो मैनेजिंग डायरेक्टर है सीडीएस लिमिटेड का, उसको एक रैंडम सोर्स से, मैंने जानबूझ के सोर्स का नाम नहीं लिया, रैंडम सोर्स से उसको कुछ नोटिंग्स मिलती है। किस बात की नोटिंग्स मिलती है कि अगर आपको प्राइवेट प्लेसमेंट करना है तो आपको कौन-कौन सी बातों का ख्याल रखना पड़ेगा। तो नोट्स मिलता है उसको for issue of private placement कि अगर आपको प्राइवेट प्लेसमेंट करना है तो इन बातों का नोटिंग कर लो भाई, ध्यान रखना है, इनको आपको पालन करना है। पहला point, private placement shall be made to identified person only, not exceeding 200 in financial year. ये पहला पॉइंट है कि भाई प्राइवेट प्लेसमेंट तुम 200 लोगों, 200 आइडेंटिफाइड पर्सन को ही करोगे एक फाइनेंशियल के अंदर। और इस पे ये 200 की जो सीलिंग है ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को एप्लीकेबल नहीं होती है, लेकिन एम्प्लॉइज अंडर ईसोस जो सिक्योरिटी लिए उनको एप्लीकेबल होती है। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये नोट्स पे लिखा है, वो जहां से नोट्स लेके आया ना उनका मैनेजिंग डायरेक्टर, वहां लिखा है। दूसरी बात, private placement shall be made only once in financial year, not exceeding 200 identified person. ठीक है जी। दूसरा बात क्या बोला नोट के अंदर कि private placement only once, only once यानी कि सिर्फ एक ही बार कर पाओगे तुम फाइनेंशियल ईयर पे, बराबर है क्या? और जब करोगे तो 200 से ज्यादा आइडेंटिफाइड पर्सन को नहीं करोगे। और ये जो 200 की लिमिट है ये इंडिविजुअल सिक्योरिटी के लिए मैं बता रहा हूं, क्वेश्चन में नहीं है, ये ध्यान पे रखना आपको। चलिए जी ठीक है सर, यहां तक समझ में आ गया। क्वेश्चन आपको क्या पूछा है, provide reasoned remark, reasoned remarks on above points, यानी कि ऊपर के जो दो पॉइंट है ना, आप उसमें अपनी रीजनिंग दीजिए और रिमार्क दीजिए कि क्या ऊपर के जो दो पॉइंट है, जैसे पहला पॉइंट था कि क्यूआईबी को 200 की सीलिंग में नहीं काउंट करेंगे, एम्प्लॉइज को काउंट करेंगे। दूसरा पॉइंट जो था कि पार्शियल, अ, सॉरी, प्राइवेट प्लेसमेंट सिर्फ एक ही बार होगा फाइनेंशियल ईयर पे और नॉट एक्सीडिंग 200 आइडेंटिफाइड पर्सन से ज्यादा नहीं होगा। तो आपको बताना है दोनों पॉइंट का रीजनिंग देनी है। तो अगर आप प्रोविजन को अप्लाई करोगे तो प्रोविजन में अपने को साफ बोला हुआ है कि भाई क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को भी नहीं काउंट करेंगे और एम्प्लॉइज जो है जो इसोस पे लिए उनको भी काउंट नहीं करेंगे। तो क्या मैं कह सकता हूं कि भाई जो पहला वाला नोटिंग है वो आधा सही है और आधा गलत है, यानी कि जो अपने कंपनी का पहला प्रपोजल है प्राइवेट प्लेसमेंट का, जो पहली वाली नोटिंग है, क्या मैं कह सकता हूं कि भाई एक बात तो सही है कि भाई आपने बोला 200 एक फाइनेंशियली में होने चाहिए, मैं भी मान रहा हूं। आपकी ये वाली भी बात सही है कि भाई क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को नहीं गिना जाएगा, लेकिन जहां पे आपने बोला कि इंप्लॉय को भी काउंट नहीं किया जाएगा सीलिंग में, तो मैं क्या कह सकता हूं कि सेकंड वाला जो आपका कहना है वो गलत है। तो इसको अपन पूरा एक अगर माने तो ये पूरा अगर एक माने तो ये पूरा सही नहीं है। मैं कह सकता हूं कि ये क्या है, पार्शियली, पार्शियली करेक्ट है। ये क्या है, पार्शियली करेक्ट है, ये पूरा पूरा करेक्ट नहीं है। अपने को रीजन्ड मार्किंग देनी है, तो रीजन मार्किंग में अपन लिखेंगे भी, प्रोविजन बताएंगे भी कि देखो ऐसा ऐसा था, आपने ये गलत समझा हुआ है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना। अब यहां पे जो अपने को बोला कि private placement shall be made only once, एक फाइनेंशियल ईयर में आप एक ही बार सिर्फ प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकते हो, नॉट एक्सीडिंग 200 आइडेंटिफाइड पर्सन। अब यहां पे भी मैं कहना चाहता हूं, आपको भी ये बात समझनी पड़ेगी, क्या थोड़ा सा इसको ठहर के अगर एनालाइज करोगे तो समझो क्या पूरी पूरी बात इस पे सही है। मेरे हिसाब से तो पूरी बातें सही नहीं है, ध्यान से समझिएगा। मैं ना आपको कुछ प्रोविजन पढ़ा देता हूं पहले। ये प्राइवेट प्लेसमेंट का मैंने पूरा बेयर लैंग्वेज यहां पे रखा हुआ है, तो बाकी की तो चीजें अपने को पता हुआ है। मुझे एक चीज जो आपको पढ़ा के लेनी है इस पे, जो कि लिखा हुआ है, ये दो बातें आपको मैं पढ़ा के लेता हूं। एक तो क्या बोला है, ध्यान से सुनना, ये वाली बात मैंने आपको पढ़ाई नहीं। नो फ्रेश ऑफर और invitation under this section shall be made unless the allotment with respect to any offer or invitation made earlier have been completed or that offer or invitation has been withdrawn or abandoned. क्या बोल रहा है समझना। मान लीजिए आपने इक्विटी शेयर का प्राइवेट प्लेसमेंट शुरू किया, ऑफर किया, अभी वो ऑफर कंप्लीट नहीं हुआ है। जिनको जिनको आपने चुनिंदा पर्सन को ऑफर दिया ना कि भाई मेरी कंपनी में पैसे लगा लो, वो कंप्लीट नहीं हुआ है। जिन लोगों को आपने इनवाइट किया या ऑफर दिया वो कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी उसके अलॉटमेंट कंप्लीट नहीं हुए, वो प्राइवेट प्लेसमेंट का वो जो पूरा प्रोसीजर था वो खत्म नहीं हुआ। तो एक आपने जो ऑफर किया वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ और आपने दूसरा प्राइवेट प्लेसमेंट का ऑफर ला दिया, तो बोले आप फ्रेश ऑफर ला ही नहीं सकते जब तक अलॉटमेंट नहीं हो जाता। कोई अर्लियर ऑफर दिया था ना, पहले जो प्राइवेट प्लेसमेंट के ऑफर दिए थे पहले उसको खत्म करो, उसके बाद ही फ्रेश आएगा। मान लो वो खत्म नहीं हो रहा है तो आपने उस ऑफर को खुद विड्रॉ कर लिया। विड्रॉ का मतलब आप खुद ही बोल दिए नहीं भैया हमने ऑफर दिया था, पैसे हमको मिल गए, रहने दीजिएगा। तो विड्रॉन और अबंडन का मतलब एक ही है, यानी कि आपने ऑफर छोड़ दिया, वेव कर दिया, ठीक है। तो विड्रॉ कर दिया है, अबंडन कर दिया, तो अर्लियर ऑफर तो खत्म हो गया। या तो खत्म हो जाए, अबंडन्ड हो जाए, या तो विड्रॉ हो जाए, या तो आपने क्या कर दिया होना चाहिए, अलॉटमेंट कर देना होना चाहिए। यानी कि अर्लियर ऑफर जो है प्राइवेट प्लेसमेंट के, वो जब तक अलॉटमेंट करते तक, यानी कि अपने अलॉटमेंट किया वो कंप्लीट हो गए, तो अलॉटमेंट करने तक यानी कि जब तक वो कंप्लीट नहीं होते तब तक आप फ्रेश ऑफर नहीं लाओगे।
अब एक प्रोवाइडेड आपको पढ़ना है that subject to the maximum number of identified person, यानी कि इसको ध्यान पे रखते हुए, प्रोवाइडेड that, सुनते हुए जाइए कुछ बात, ऐसा लॉ मेकर कह रहे हैं, अंडर सबसेक्शन 2, सबसेक्शन 2 के अंदर अपने को सीलिंग बताई हुई है, a company may at any time make more than one issue of security. ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, make more than one issue of security to such class of identified person as may be prescribed. कहने का मतलब क्या है भाई, देखिए फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक। अब मान लीजिए फॉर सपोज जून के महीने में आपने 100 लोगों को आइडेंटिफाइड किया और इनको आपने दे दिया क्या, इक्विटी, इनका कंप्लीट भी हो गया, अपन मान लेते हैं इनका अलॉटमेंट अलॉटमेंट कंप्लीट हो गया। अब कंपनी ने वापस से, वापस से कंपनी ने 200 लोगों को आइडेंटिफाई किया प्रेफरेंस शेयर्स के लिए। कर सकते हैं क्योंकि मैंने आपको बोला था इंडिविजुअल सिक्योरिटी बेटा, ये इक्विटी में आपने 100 किया था, बल्कि अभी तो आप प्रेफरेंस वाला अगर पूरा कर लोगे तो 100 इक्विटी के लिए और बचेंगे, ठीक है। तो जो 200 की सीलिंग है वो इंडिविजुअल सिक्योरिटी के लिए अपन डिस्कस कर चुके हैं। अब मैक्सिमम यानी कि subject to the maximum number of identified person, वो 200 को ध्यान पे रखते हुए आप एक साल में जितनी बार चाहें उतनी बार ले आइए प्राइवेट प्लेसमेंट, क्या दिक्कत है। आप बस इतना ध्यान रखना कि आपका जो अर्लियर ऑफर होगा प्राइवेट प्लेसमेंट का वो कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि आपने अलॉटमेंट कर दिया हो तो वो कंप्लीट हो गया, या तो आपने अबेंडन कर दिया तो विड्रॉ कर दिया, ठीक है जी। वो जब तक नहीं होता तो नया नहीं लाना है। तो मान लीजिए आपने 100 आइडेंटिफाइड पर्सन करके इक्विटी शेयर इशू किए, हो गया, कंप्लीट हो गया, अलॉट कर दिए। अब आपने 200 आइडेंटिफाई करके प्रेफरेंस दे दिया, ठीक है, वो भी हो गया। अब आपने 200 आइडेंटिफाई करके डिबेंचर दे दिए, क्योंकि इंडिविजुअल सिक्योरिटी की दो दो सौ लिमिट है एक फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है सर, समझ में आ गया सर, बढ़िया। तो यानी कि सर आपको वो मैक्सिमम सीलिंग लिमिट ध्यान रखनी है हर सिक्योरिटी के लिए, वो ध्यान पे रखते हुए आप कितनी बार भी कर लो एक फाइनेंशियल ईयर में। अब मान लीजिए आपने 200 लोगों को आइडेंटिफाई करके प्रेफरेंस शेयर्स अलॉट कर दिए। अब आप इस फाइनेंशियल ईयर पे जिसकी हम बात कर रहे हैं 1 अप्रैल से 31 में, अब आप प्रेफरेंस का प्राइवेट प्लेसमेंट नहीं ला सकते क्योंकि वो सीलिंग भर गई आपकी, लेकिन आप इक्विटी में और 100 ला सकते हो, डिबेंचर में 200 ला सकते हो। यानी कि एक फाइनेंशियल ईयर में आप एक बार से ज्यादा प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकते हो, subject to the maximum number of identified person, वो जो 200 है वो भी इंडिविजुअल सिक्योरिटी। ठीक है सर, ये तो सर खुद ही लिखा हुआ है। और मैं आपको बताना चाहता हूं, ये तो यहां पे तो लिखा हुआ ही है, सेक्शन 42 के प्रोविजो में तो लिखा हुआ ही है, साथ साथ में ये लिखा हुआ है रूल्स जो है ना, जिस रूल के अंदर 200 की लिमिट दी है ना, वहां पे भी लिखा हुआ है। रूल का नाम है companies prospectus and allotment of securities rules 2014, इसके अंदर भी ये सारी बातें लिखी हुई है, बराबर है क्या? और जो लिमिट, अ, जहां पे बताइए ना 42(2 के अंदर, ये देखो 42(2 के अंदर कि भाई सेलेक्टेड ग्रुप ऑफ पर्सन को करोगे जो कि आइडेंटिफाइड रहेंगे बोर्ड के द्वारा, whose number shall not exceed 50 और such higher amount as may be prescribed। तो प्रिस्क्राइब किसमें किया? रूल्स में किया। कौन से रूल में प्रिस्क्राइब किया? ये वाले रूल में प्रिस्क्राइब किया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, और प्रिस्क्राइब करके कितना कर दिया? 200 कर दिया। और मैं आपको बताना चाहता हूं साथ साथ में इसी रूल के अंदर एक्सप्लेनेशन दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, इसी रूल के अंदर यानी कि एमसीए ने इसी रूल के अंदर एक्सप्लेनेशन दिया है कि जो 200 की लिमिट है ये इंडिविजुअल है, ये आपको एक्ट के अंदर नहीं मिलेगा, सेक्शन 42 के अंदर नहीं मिलेगा, ये आपको रूल्स में मिलेगा। बट क्या रूल्स आपके सिलेबस में? द आंसर इज नो। अब मैं वापस से क्वेश्चन में आता हूं और मेरी बात को ध्यान से समझने की कोशिश करना। रीजन रिमार्क देने के लिए बोला अबव पॉइंट में, तो रीजन रिमार्क में हम इसको तो बोल दिए कि भैया ये पार्शियली करेक्ट है। क्यों, क्यों पार्शियली करेक्ट है? क्योंकि भाई आपने बोला कि भाई एम्प्लॉय को काउंट किया जाएगा, जबकि लॉ कहता है एम्प्लॉय को काउंट नहीं किया जाएगा, सेक्शन 42। पार्शियली करेक्ट है, पार्शियली यानी कि क्यूआईबी वाला करेक्ट है, 200 वाला करेक्ट है फाइनेंशियल ईयर में, लेकिन वो करेक्ट नहीं, तो पार्शियली करेक्ट है वो आपका प्रपोजल। दूसरा, private placement shall be made only once, एक ही बार होगा किसी भी फाइनेंशियल ईयर। ये तो गलत है भाई, फाइनेंशियल ईयर में एक बार से बहुत बार हो सकता है, अनेक बार हो सकता है, subject to the maximum number of identified person. तो ये वाला तो फुल्ली करेक्ट नहीं है, आधा सच है ये, आधा सच, वो भी पार्शियली करेक्ट, ये भी पार्शियली करेक्ट कि भाई हाँ 200 की लिमिट होगी ठीक है, लेकिन सिर्फ एक ही बार करोगे, ये पूर्णता रूप से, पूर्णता यानी कि कंप्लीट रूप से ये ट्रुथ नहीं है, आप यहां कहीं ना कहीं त्रुटि कर रहे हैं। तो बहुत बढ़िया हो गया सर। अब आओ इसको लिख लेते हैं तो आपके दिमाग में सारी चीजें बैठ जाएगी। उसके बाद मैं आपको एक क्वेश्चन और करवाऊंगा, उसको लिखवाऊंगा नहीं, है वो प्राइवेट प्लेसमेंट का ही, बट उसको मैं लिखवाऊंगा नहीं, लिखवाने वाला काम मैं एक बड़े वाले क्वेश्चन का कर रहा हूं जो ऊपर अभी आपको करवाया, ये वाले को आपके और कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए बता दूंगा बस। आइए फुल स्क्रीन कर देता हूं, लिखना शुरू करते हैं फटाक से। हाँ जी भाई और बहनों, फुल स्क्रीन कर दिया, मार्जिन खींच ली मैंने जैसे मैंने आपको बताया था। लिखना शुरू करते हैं, ब्लैक पेन मैं यूज करूंगा। As per provisions of subsection 2, आप सबसेक्शन नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, बट एटलीस्ट सेक्शन आपको ये याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट सेक्शन है बेटा। तो as per provision of subsection 2 of section 42, मैं इसमें कीवर्ड भी आपको बताऊंगा कि कैसे आपको कीवर्ड लिखना है, कीवर्ड मतलब कौन-कौन से कीवर्ड इस वाले आंसर में होने ही चाहिए। ऑफ द कंपनीज एक्ट।
2013। तो भाई साहब ये तो आपको याद रहना ही चाहिए, सेक्शन नंबर 42। और क्या है, कोई भी सेक्शन में जब आप ज़्यादा टाइम बिताते हो ना तो आपको बाय डिफॉल्ट याद हो जाता है, ठीक है जी। Private placement, private placement shall be made only to a selected group of persons. अब ये जो है ना सेलेक्टेड ग्रुप ऑफ पर्सन्स, ये आपके आंसर पे रहना ही चाहिए। To a selected group of persons who have been identified by the board. Again identified by the board is the keyword. आप अगर 42 के रिलेटेड कोई क्वेश्चन कर रहे हैं तो ये वाले कीवर्ड आपके आने ही चाहिए, आइडेंटिफाइड बाय द बोर्ड, ठीक है। ब्रैकेट में आप लिख सकते हो आइडेंटिफाइड पर्सन, आइडेंटिफाइड पर्सन, ठीक है जी। Whose number shall not exceed 50 or such higher, such higher number as may be prescribed, as may be prescribed in a financial year. ये इंपॉर्टेंट है, फाइनेंशियल ईयर वर्ड आना चाहिए क्योंकि 200 की लिमिट लाइफ टाइम की नहीं है। In a financial year subject to, subject to conditions as may be prescribed. तो अब और कौन कौन से कीवर्ड होने चाहिए? इन अ फाइनेंशियल ईयर बिल्कुल नहीं भूलना बेटा, बहुत रेलिवेंस है क्योंकि इसी के ऊपर तो अपना आधा आंसर बेस्ड रहेगा। शैल नॉट एक्सीड 50 और सच हायर नंबर, ये भी आना चाहिए। आगे एज मे बी प्रिस्क्राइब तो आपको अपने आप याद आ जाएगा। तो जितने मैंने येलो से हाईलाइट किया बेटा, ये सब ये कीवर्ड बस आपको याद हो गए ना, तो आगे पीछे का तो आपको अपने आप याद आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ के लेते हैं। आगे एक लाइन छोड़ के लिखिएगा, it is also provided that any offer or invitation made to qualified institutional buyer buyers or to employees employees of the company under a scheme of ESOs. मैं सिर्फ ESOs लिख रहा हूं, आपको ना एग्जाम में पूरा लिखना है, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम, ठीक है। और it is also provided that any offer or institution made to qualify or to employees of the company under scheme shall not be considered. और टू को काट दो, टू यहाँ पे सेंटेंस बिगाड़ रहा है, ठीक है, सॉरी नहीं टू तो आएगा, just a moment, to employees, हाँ, made to qualified institutional buyer और to employees of the company under a scheme of ESOs shall not be considered while calculating while calculating the limit of 200, बेटा डिजिट्स में नहीं लिखना, पूरा पूरा लिखना है, 200 पर्सन्स। अब यहां पे दो कीवर्ड आपको याद रखने, एक तो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर, एम्प्लॉइज, और ये स्कीम का नाम याद रखना है ईसोस, अंडर अ स्कीम। इतना आपको याद रहेगा, आगे पीछे की चीजें तो आपको अपने आप ही बन जाएगी, ठीक है जी। अब उसके बाद आपको बताना है कि भाई ये जो प्राइवेट प्लेसमेंट है ना, ये 200 से ज्यादा लोगों को नहीं करना है। तो देखो ये वाली बात तो कहां पे लिखी थी, 50 वाली तो यहां पे लिखी है। अब जो हमने बोला ना सच हायर नंबर, ये किधर लिखी हुई है, ये बात बेटा रूल पे लिखी हुई है, रूल नंबर 14 में। सर हमको रूल याद करने की जरूरत है क्या? नहीं, अभी मैं आपको लिखवा रहा हूं, अगर आपको रूल याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं रहे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अकॉर्डिंग टू रूल 14 सब रूल 2 के अंदर लिखा हुआ है ऑफ द कंपनीज, आप सीधा लिख सकते हो एज पर कंपनीज एक्ट, ठीक है। अगर आपको रूल याद नहीं आए, सेक्शन 42 तो बस याद रखना, बाकी चाहे याद रहे चाहे ना रहे कोई दिक्कत नहीं। तो according to rule 14 sub section 2 of the companies, bracket में prospectus and allotment of securities rules 2014, an offer or invitation to subscribe securities under private placement shall not be made, shall not be made to persons more than 200, more than 200, more than 200 in aggregate in a financial year. तो ये बातें हमने दोबारा रिपीट करके लिख दी, हालांकि ऊपर एक बार लिखी हुई थी, ठीक है। और एक्सप्लेनेशन में एक बात लिखी, as per explanation given in this rule, given in this rule, it is clarified, ये क्लियर किया गया, एक्सप्लेनेशन के अंदर क्लियर किया हुआ है, that the restriction would be reckoned. Reckoned का मतलब है कि कैसे ये जो रिस्ट्रिक्शन है ना 200 की, कैसे कैलकुलेट करोगे, reckoned individually, individually for each kind of security, that is equity shares, preference share और डिबेंचर। तो ये तो एटलीस्ट याद रहेगा कि भाई एक्सप्लेनेशन दिया रूल के अंदर कि जो, अ, क्लैरिफाइड वर्ड याद रखना कि जो रिस्ट्रिक्शन है रिकॉन्ड इंडिविजुअली, बाकी तो आपको खुद याद रहेगा। एक मार्क ये कर लो ईच काइंड ऑफ सिक्योरिटी, इतना याद रहेगा, बाकी तो आप सारी चीज अपने आप से खुद ही लिख लोगे, बराबर है क्या। अब अपने को इतना लिखने के बाद अपने को आंसर करना है, क्योंकि अपन ने सारी चीजें लिख दी है। अब अपन आंसर करेंगे प्रोविजन लिखने के बाद कि in the light of above provision and facts of the case, point number 1 डालेंगे क्योंकि दो अपने को नोटिंग पूछी है। The company is correct, company correct है in proposing that the ceiling, ये सीलिंग वर्ड को मार्क करके रखना, the ceiling of identified persons shall not apply to offer made to QIB, but the company is not correct, company correct नहीं है in saying, in saying that the said ceiling, मैं उम्मीद कर रहा हूं आप साथ में लिख रहे होगे बेटा, अवॉइड मत करना प्लीज इस लिखने को। आपको ये लिखने के बाद आपको समझ में आएगा कि आपकी क्या स्पीड है, आप क्या गलत करते थे। आपको लग रहा होगा मैं भी क्या लिख रहा है, मैं देख लेता हूं तो मेरे को समझ में आ ही जाएगा, बट मैं कहूंगा कि देखने में वो चीज समझ में नहीं आएगी जो लिखने में आएगी। That the ceiling is applicable to employees covered under ESOS, covered under ESOS. तो अल्टीमेटली ये बताना है कि पॉइंट सही था कि नहीं। तो अब जो मैं हेंस लिख रहा हूं ना, तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब आपने पूरा ऊपर लिख दिया लेकिन ये नहीं लिखा तो बहुत बड़ी तकलीफ है। हेंस द सेकेंड, या आप देयरफॉर करके भी लिख सकते हो, the second part of the proposal, आधा सही है कि क्यू आई बी को नहीं गिनोगे, लेकिन जो सेकेंड पार्ट है प्रपोजल का इज ओनली पार्शियली करेक्ट। तो ये पार्शियली करेक्ट वर्ड बेटा आना चाहिए कि पार्शियली करेक्ट है। सीलिंग वर्ड आपका मैंने मार्क करवा दिया, बाकी तो सब इस पे ठीक है। जितने जितने बेटा कीवर्ड मार्क करवा रहे हो, ये सारे कीवर्ड अपने होने चाहिए आंसर में। अब दूसरा वाला पॉइंट लिखते बेटा, दूसरा जहां पे बोला था कि एक फाइनेंशियल ईयर में एक ही बार आप कर सकते हो, तो वो गलत है। तो रूल्स का नाम तो मैंने आपको बताया हुआ है कि द कंपनीज प्रोस्पेक्टस, यानी कि देखो जो चैप्टर का नाम होता है ना, बस उसके आगे लगाना होता है the companies prospectus and allotment of securities. और मोस्ट ऑफ द रूल्स जो बने हैं ना वो 2014 पे ही बने हैं। Rules 2014 provides that an offer और invitation to subscribe under private placement, under private placement मैंने पी लिख दिया है बस उसको, shall not be made to persons more than 200 in aggregate in a financial year. So एक लाइन छोड़ के लिखना, keeping the ceiling of 200 person in aggregate in a financial year, offer of private placement can be made. Keeping the ceiling का मतलब समझ रहे हो कि भाई इसको दिमाग में रखते हुए भाई 200 का अपने को इंडिविजुअल दिमाग में रखना है। Offer of private placement can be made more than once, more than once in a financial year. Therefore, the second statement is not fully correct. ये था बेटा अपना पूरा आंसर। मैं जानबूझ के इसको पूरा लिखवाया हूं ताकि आपको दिमाग में ये बैठ जाए पूरा प्राइवेट प्लेसमेंट क्या प्रोसेस से जब जाओगे ना, जैसे स्टार्टिंग से आपने पूरा प्रोसेस समझते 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 हाँ ऐसा होगा करके ये आपने समझ लिया, लिख लिया, अब ये आपके दिमाग से उतरेगा नहीं कभी। चलिए ये हो गया। अब इसके बाद अपन आगे बढ़ के लेते हैं, एक क्वेश्चन और है हमारे पास प्राइवेट प्लेसमेंट के ही बेसिस पे। देखिएगा ध्यान से, पी क्यू आर बेकर्स हैं। अब ये बेकर ने क्या किया, इशू किया private placement offer letters for issuing equity shares 55 persons को, ठीक है, 55 पर्सन्स को, जिसपे से 4 तो क्यू आई बीज है और बचे हुए 51 जो है वो इंडिविजुअल्स है। अब कंप्लीट करने के पहले, ऑफर कंप्लीट करने के पहले कंपनी ने इशू कर दिया another private placement offer letter to another 155 persons.
in their individual names for issue of debentures. वाह भाई वाह। तो क्वेश्चन में डेटा अपने को क्या बोला कि जो 55 लोगों को आपने इक्विटी शेयर्स के लिए जो प्राइवेट प्लेसमेंट दिया था, 55 लोगों को प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफर दिया था, वो तो दिया है, वो अभी कंप्लीट नहीं हुआ, आपने अनदर ऑफर दे दिया 155 पर्सन को डिबेंचर के लिए। क्वेश्चन अपने से ये पूछा है public company can make private placement, पहला क्वेश्चन, क्योंकि ये कौन सी कंपनी है, पब्लिक कंपनी, इसमें लिमिटेड लिख देते। क्या पब्लिक कंपनी कर सकती प्राइवेट प्लेसमेंट? तो भाई इसका आंसर तो हाँ। क्या प्राइवेट प्लेसमेंट के प्रोविजन कंप्लाई हुए क्या? ये जो डेटा आपको मिला है इस पे क्या प्राइवेट प्लेसमेंट के प्रोविजन कंप्लाई हुए क्या? और अगर हुए हैं तो ठीक है, नहीं हुए हैं तो क्या फिर इसको पब्लिक ऑफर मान लिया जाएगा? सोचो और बताओ कि क्या प्रोविजन कंप्लाई किया गया प्राइवेट प्लेसमेंट का। दूसरा, अगर ऑफर फॉर डिबेंचर देता after allotment of equity share, यानी कि अर्लियर ऑफर जो था इक्विटी शेयर का वो कंप्लीट हो जाता, उसके बाद डिबेंचर का देता, तो क्या आपका आंसर बदलता? तो तीन क्वेश्चन। पहला, क्या पब्लिक कंपनी प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकती है? तो भैया तो बड़ा सिंपल है, answer yes. Provision of private placement comply हुए क्या? यस और नो में बताना है। अगर हुए तो अच्छी बात, नहीं हुए हैं तो क्या पब्लिक ऑफर मानेंगे क्या उसको? भले प्राइवेट प्लेसमेंट तुमने की है, क्या उसको पब्लिक मानेंगे? दूसरा, चलो नॉन कंप्लायंस क्या पब्लिक ऑफर मानेंगे? एक बार मान लिए, मान लो सेकंड वाले आंसर तुमने बोला कि हाँ नॉन कंप्लायंस है, बट तीसरे में तुमको व्हाट इफ बोला कि मान लो कि भैया जो डिबेंचर का अलॉटमेंट हुआ है ना, वो इक्विटी का अलॉटमेंट कंप्लीट करने के बाद हुआ, तो जो सेकंड वाला तुमने आंसर दिया कि हाँ नॉन कंप्लायंस हुआ है, पब्लिक ऑफर माना जाएगा, क्या तुम उस आंसर को बदलोगे? ये तीन क्वेश्चन आपसे पूछा है, इसका जवाब सोचिए और बताइए। तो भाई पहले वाले का तो आंसर क्लियर है कि भाई वो प्राइवेट प्लेसमेंट माना जाएगा, पब्लिक कंपनी भी प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकती है। दूसरा, provision of private placement comply हुआ क्या? तो भाई आपने सोचा होगा, समझा होगा, तो एक चीज ध्यान दी होगी कि भाई इक्विटी शेयर जो है उसका ऑफर कंप्लीट नहीं हुआ था और आपने डिबेंचर के लिए ऑफर कर दिया। जब तक पिछला विड्रॉ ना हो जाए, अबंडन ना हो जाए या अलॉटमेंट कंप्लीट ना हो जाए, आप फ्रेश ऑफर नहीं कर सकते, आपको मैंने पहले ही पढ़ा के लिया, ठीक है। तो भैया उसको तो पब्लिक ऑफर माना जाएगा क्योंकि नॉन कंप्लायंस किया। अब बात आती तीसरी कि भाई ऑफर फॉर डिबेंचर अगर हम देते इक्विटी का अलॉटमेंट के बाद तो आपका आंसर बदलता? हम बोलते हैं हाँ बदलता। अब हम उसको पब्लिक ऑफर नहीं मानते, अब सब वैलिड मानते। समझ में आ गया सर? आइए तीनों का ना क्रक्स लिखवा देता हूं, पूरा पूरा नहीं लिखवा रहा हूं, क्रक्स लिख लो, हेल्प करेगा। लिखो फटाफट। सबसे पहले लिखो हिंट आंसर बोल लो आप इसको कि मैं आपको इसका हिंट आंसर लिखवा रहा हूं।
पॉइंट नंबर 1 लिख लो हिंट आंसर में, section 42 allows public company to make private placement. दूसरा रूल 14(2, अब कौन सा 14(2 ये आपको पता है, ठीक है, हाइफन लगा के limit of 200 should be counted separately for each type of security, ताकि आप कंफ्यूज ना हो ना कि भाई सर उधर तो सर 51 तो इक्विटी का हो गया सर, फिर 155 और दे दिया सर तो, तो ज्यादा हो जाएगा करके, इसलिए कंफ्यूज ना होना, इसलिए लिखवाया हूं ये इक्विटी अलग डिबेंचर अलग गिनेंगे, ठीक है। दो पॉइंट लिखने के बाद तीसरा लिखिएगा, company not permitted to make fresh offer if the allotment with respect to any offer made earlier has not been completed. ठीक है जी। फोर्थ वाला लिखिएगा, hence treated as public offer, इसीलिए उसको पब्लिक ऑफर मानेंगे क्योंकि कोई भी प्रोविजन का नॉन कंप्लायंस अगर करोगे तो उसको पब्लिक ऑफर मान लिया जाएगा। फिफ्थ वाला लिखिएगा, ठीक है, ऑफर बस हो गया, इतना काफी है। 51 पर, 51 वाला तो ठीक है। और ये वाला जो था, if offer for debenture is given after allotment of equity share, तो तब आपका आंसर क्या रहेगा, तो आप वहां पे लिख सकते हो offers can be treated as private placement offers.
बाकी मैंने हिंट आंसर आपको पूरे लिखवा दिए कि भाई क्या क्या होगा, कैसे कैसे होगा। फ्रेश ऑफर नहीं कर सकते इसलिए पब्लिक ऑफर मानेंगे, और यहाँ पे हाँ भाई प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफर मान लेंगे अगर आप क्या करते हो, इक्विटी का करने के बाद डिबेंचर को इशू करते हो। ठीक है जी, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बार वापस से अपने चार्ट में लेके जाता हूं जो मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन से रेलिवेंट टॉपिक हमको करना है। तो हमने ना बेटा ये वाला सेगमेंट पूरा अच्छे से कर लिया, this one, this one is done, private placement is done. अब अपन मूव ऑन कर रहे हैं जो मैंने बताया था पार्ट ए की जान है सेक्शन नंबर 39 से 40, यानी कि 39 और 40 साथ में ही पढ़ा जाता है। ये अलग-अलग आप पढ़ोगे मतलब प्रैक्टिकली साथ में पढ़ा जाता है। फिर अंडर राइटिंग कमीशन कर लेंगे। अब ध्यान से इसको समझना, सेक्शन 39 से 40 का अपने पास एक क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन को बताने से पहले, ये क्वेश्चन को बताने से या समझाने से पहले मैं आपको सेक्शन 39 और 40 से रूबरू करवाना चाहता हूं कि सेक्शन 39 और 40 क्या बोलता है। आ जाइएगा हमारे हैंड रिटन नोट्स में, रेगुलर स्टूडेंट्स में तो सबके पास ये हैंड रिटन नोट्स होंगे ही, ध्यान दीजिएगा, जस्ट अ मोमेंट। हाँ जी, तो ये अपना सेक्शन 39 से 40, ऊपर देखो लिखा हुआ है रिलेटिंग टू अलॉटमेंट। तो सेक्शन 40 जो है ना वो बोलता है कि भाई आपको सिक्योरिटी का पब्लिक इशू लाने के पहले आपको उसको स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट कराना पड़ेगा। और सेक्शन 39 बात करती है कि कुछ प्री रिक्विजिट्स है। प्री रिक्विजिट्स यानी कि अलॉटमेंट करने के पहले कौन-कौन सी चीजें आपको फॉलो करनी है। मैंने दोनों सेक्शन नंबर 39 और 40 को साथ में यहाँ पे एक जगह लाके रख दिया है क्योंकि दोनों को ही साथ में ही पढ़ा जाता है। आप 39 पढ़ लोगे और 40 अगर आपने पालन नहीं किया तो आपको अटकना पड़ेगा, आपका अलॉटमेंट नहीं होगा, आपका यानी कि कंपनी का। ठीक है जी, तो मैंने ना सीक्वेंस वाइज एडजस्ट किया है। सेक्शन 40 की कुछ बातें ऐसे लिखी जो आपको अलॉटमेंट के पहले यानी कि पब्लिक ऑफर के भी पहले करनी है। फिर 39 में कुछ बातें लिखी हैं जो पहले, मतलब सीक्वेंस ऐसा है कि स्टेप अगर बोलूं कि 5 स्टेप है तो 40 में पहला स्टेप बताया और 39 में दूसरा तीसरा स्टेप बताया। तो मैंने जिस स्टेप को जहाँ लगना था वहाँ लगा के इसको सेट किया। तो अगर आपको दिख रहा होगा पहले 40 है, फिर 39 है, फिर 39 2 है, फिर नीचे 40 है, ऐसे करके जहाँ जहाँ जैसे जैसे जरूरत है वैसा किया है। तो अब ध्यान से सुनना क्या बोल रहा है 39 और 40। 40 अपने को कहता है हर कंपनी को पब्लिक ऑफर करने से पहले, क्या लिखा हुआ है देखो, बिफोर मेकिंग पब्लिक ऑफर, यानी कि तुम पब्लिक को जब ऑफर करोगे प्रोस्पेक्टस इशू करके, तो every company before making public offer, public offer से पब्लिक कंपनी ही कर सकती है, मेक एप्लीकेशन, आपको एप्लीकेशन करना है वन और मोर रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में। भारत की बात करें तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो अपने दो रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज है। तो या तो आप एक में अप्लाई करो या तो अनेक में कर लो, वन और मोर कर लो। और एक वर्ड आप ध्यान से समझना, वर्ड क्या लिखा है, एंड। सिर्फ अप्लाई करने से काम नहीं बनेगा, आपको परमिशन भी लेनी है for dealing the security in such exchange. Dealing the security in such exchange का मतलब आप कहते हो कि भाई हमको हमारी सिक्योरिटी को आपके एक्सचेंज में लिस्ट करवाना है, अप्लाई करते हो और वो आप उनसे परमिशन मांगते हो कि भाई हमारी सिक्योरिटी आपके एक्सचेंज में चलेगी। इसका साधारण एग्जांपल दूं अगर, लिस्टिंग का मतलब क्या होता है, जैसे कि भाई मेरी वेबसाइट है Arjun Chhabra Tutorial, कल को आप में से कोई उठ के आता है कि सर मैं फलाना सब्जेक्ट पढ़ाता हूं, आपकी वेबसाइट में काफी लोग विजिट करते हैं, मेरे प्रोडक्ट को लिस्ट कर दो आपकी वेबसाइट में, ताकि और जब कोई आएगा आपके प्रोडक्ट लेने तो मेरा भी दिख जाएगा, मेरा भी डेमो देख लेगा, अच्छा लगेगा तो ले लेगा। इसी प्रकार से कंपनी के लिए स्टॉक एक्सचेंज एक समझ लो शब्दों में अगर बोलूं तो एक वेबसाइट का काम कर रहा है जहां पे उसकी सिक्योरिटी लिस्टेड है। कोई भी पब्लिक का बंदा उस प्लेटफॉर्म पे जाके उसकी शेयर्स को परचेस कर सकता है। ठीक है, तो सिर्फ आपको पब्लिक ऑफर करने के पहले सिर्फ अप्लाई नहीं करना है, अप्लाई कर, करना तो है ही है, बट आपको परमिशन भी ऑब्टेन करना है। यानी कि सिर्फ अप्लाई करने से आप बोलो अप्लाई कर दो और अप्लाई करने के बाद पब्लिक ऑफर कर दो, नहीं चलेगा। अप्लाई करो और साथ साथ में आप क्या करो, उसकी परमिशन भी ले लो। प्रैक्टिकली क्या होता है मैं आपको बताता हूं। ये ना पहले ही क्लियर रहता है कि भाई जिस स्टॉक एक्सचेंज में आप अप्लाई कर रहे हो आप ऑलरेडी सारी कम्युनिकेशन करके रखते हो कि आपको परमिशन मिली जाती है। क्यों? प्रैक्टिकली कंपनी क्या करती है, अप्लाई कर देती है और अप्लाई करने के बाद प्रोसीड कर जाती है पब्लिक को ऑफर देने के लिए। मीनवाइल बीच में स्टॉक एक्सचेंज में जहां पे आपने अप्लाई किया उसकी परमिशन मिल जाती है। तो प्रैक्टिकली चीजें ऐसी होती है। कानूनी तौर पे अगर आप देखोगे तो क्या बोल रहा है, ऑफर करने के पहले अप्लाई भी कर दो और परमिशन भी ले लो। तो अगर आपने अप्लाई किया, पब्लिक ऑफर कर दिया और यहां से परमिशन डिनाइड हो गई, तो आपने तो ऑफर भी कर दिया। चलो मैं कहता हूं ऑफर कर दिया, लोग ने सब्सक्राइब भी कर दिया, आप अलॉटमेंट भी कर दे रहे हो, लेकिन परमिशन नहीं है। इसको बोलते हैं इर्रेगुलर अलॉटमेंट, इर्रेगुलर। तो कानूनी तौर पे अगर जाओगे तो अप्लाई बस नहीं करना है, अप्लाई करके परमिशन भी ले लेना है, फिर ऑफर करना है। अलॉटमेंट की तो दूर की बात, हम तो ऑफर की बात कर रहे हैं। ठीक है सर, समझ में आया। अब ये तो समझ में आ गया। कंपनियां प्रैक्टिकली क्या करती है, अप्लाई कर देती है, मीनवाइल परमिशन मिलते रहती तब तक वो ऑफर कर देती, जब कॉन्फिडेंस रहता है कि भाई मिल ही जाएगी, और वो अलॉट भी कर देती है और मीनवाइल यहां से परमिशन भी मिल जाती है। लेकिन कानूनी तौर पे थ्योरेटिकल एस्पेक्ट से देखोगे तो वो काम नहीं करता, प्रैक्टिकली काम करता है। तो भाई अप्लाई से काम नहीं चलेगा, आपको परमिशन भी लेनी है। 42 क्या बोलता है, आपको नेम बताना है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज का to whom application made in prospectus, यानी कि आपको क्या बोला, वन और मोर रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में अप्लाई करना है। तो जब आप पब्लिक ऑफर करोगे ना तो आपको ये बताना पड़ेगा कि भाई साहब हमने आप जो 40 पे लिखा हुआ है ना, 41 पे कि अप्लाई करना है, तो हमने ये ये स्टॉक एक्सचेंज में अप्लाई किया है। अब यहाँ पे क्या बोला, वन और मोर, वन और मोर मतलब चाहे एक में करो चाहे अनेक में, आपकी मर्जी, लेकिन एटलीस्ट वन में तो करना पड़ेगा। और मान लो आपने प्रोस्पेक्टस भी दे दिया, ऑफर भी हो गया, ऑफर के बाद पता चल रहा है कि स्टॉक एक्सचेंज से परमिशन आपको नहीं मिली है, गलत है वो, ठीक है जी। अब समझिएगा, अब 39(1 क्या बोलता है, 39(1 ये बोलता है कोई भी अलॉटमेंट आप नहीं करोगे। मान लो आपने स्टॉक एक्सचेंज को अप्लाई किया, परमिशन मिल गई, परमिशन मिलने के बाद आपने इशू कर दिया, यानी कि पब्लिक ऑफर किया, पब्लिक ऑफर में बहुत सारे लोगों ने आपके शेयर्स को अप्लाई किया कि भाई हम भी लेना चाहते हैं, हम भी लेना चाहते हैं। यहां पे 90% तो मैंने डायरेक्टली लिख दिया है, लॉ के अंदर लिखा हुआ है कोई भी अलॉटमेंट नहीं होगा जब तक मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं हो जाता, मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं हो जाता as prescribed in prospectus. Companies act के अंदर यही लिखा हुआ है, लेकिन 90% की लिमिट है प्रैक्टिकली। आपको ये सेबी रेगुलेशन में या कंपनीज एक्ट के रूल्स में कहीं पे भी ये पढ़ने को मिल जाएगा कि आप तब तक अलॉटमेंट नहीं कर सकते जब तक 90% of the issued share capital subscribe नहीं हो जाता। इश्यूड शेयर कैपिटल का मतलब यह है कि मान लो आपने 1 लाख शेयर्स को इशू किया, ठीक है, और फर्ज कीजिए कि प्रोस्पेक्टस में लिखा है कि जब तक 95% ऑफ इश्यूड शेयर्स सब्सक्राइब नहीं होंगे तब तक अलॉटमेंट नहीं होगा। तो 1 लाख का 95% अगर आप करोगे, मान लो आपने 1 लाख शेयर्स इशू किए, 10 रुपए का एक है, तो इस पे 95,000 शेयर्स, 95% बोलूं तो 95,000 शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ जानी चाहिए। इतने लोग, लोग बोल दी हाँ हम ले लेंगे। इसको बोलते हैं कि प्रोस्पेक्टस में मिनिमम सब्सक्रिप्शन दिया हुआ है कि कितना मिनिमम सब्सक्रिप्शन। तो जब तक वो मिनिमम सब्सक्रिप्शन फुलफिल नहीं हो जाता तब तक आप अलॉटमेंट नहीं कर सकते। ठीक है जी, यहां तक की बात समझ में आई। 39C हो गया। अब 39(2 क्या बोलता है, एक तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन की बात है बेटा, ये वाली, जो कि प्रैक्टिकली कितनी होती है, 90% होती है, ठीक है।
तो जब तक वो मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं आ जाता, सब्सक्रिप्शन का मतलब ये मत समझ लेना कि पूरे पैसे आ जाएं, एक लाख इंटू दस, नहीं। सब्सक्रिप्शन का मतलब आपने एक लाख शेयर पब्लिक को दिए तो 95% अगर प्रोस्पेक्टस में 95 लिखा है तो, नहीं तो 90 एक प्रैक्टिकल लिमिट है कि भाई इतने तो आपके पास एप्लीकेशन आ गए कि हाँ भाई इतने शेयर्स लेने के लिए अप्लाई कर दिया, आवेदन दे दिया कि हम लेना चाहते हैं। अब आवेदन देने वक्त जब लोग अप्लाई कर रहे हैं ना कि ये शेयर हम लेना चाहते हैं, तो कुछ तो अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो minimum application money shall be 5% of the nominal value. Nominal value का मतलब ये, जैसे मैंने आपको बताया एक लाख शेयर्स हैं, सौ रुपए का एक है मान लो, बराबर। अब एक लाख शेयर में सौ रुपए का एक है, इसका अगर आप पांच परसेंट करोगे तो कितना आएगा, पांच रुपए। कोई व्यक्ति अप्लाई कर रहा है कि भैया मैं हजार शेयर लेना चाहता हूं, बराबर है, क्योंकि आप एक लाख शेयर दे रहे हो। कोई व्यक्ति अप्लाई कर रहा है हजार शेयर, तो कम से कम पर शेयर में उसको पांच रुपए यानी कि पांच हजार रुपए तो पे अप्लाई करते वक्त करने पड़ेंगे। फिर बचे हुए जो पैसे रहेंगे, थाउजेंड इंटू अपन हंड्रेड करेंगे तो जो बचे हुए पैसे रहेंगे वो जब उसको अलॉटमेंट करेंगे ना, अभी तो वो अप्लाई कर रहा है कि मैं इतना लेना चाहता हूं, हो सकता है कि पहले ही सब लोगों ने अप्लाई कर दिया, ओवर सब्सक्राइब हो गया तो उसको मिले ना, तो उसकी एप्लीकेशन मनी को वापस कर देंगे। लेकिन अगर उसका नंबर लग जाता है और उसको हम शेयर्स अलॉट कर रहे हैं तो बचे हुए पैसे हम बाद में लेंगे, ये तो सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन मनी है। तो कम से कम पांच परसेंट, पांच percent minimum application money shall be पांच percent of the nominal value of security. तो आपको अब मैं एक बात बताने जा रहा हूं, ध्यान से समझना। तीन चीजों को मैं स्टार मार्क कर रहा हूं। एक तो ये, सिर्फ अप्लाई करने से काम नहीं चलेगा, आपको परमिशन भी मिल जानी चाहिए, ठीक है, एक तो ये। दूसरा, मिनिमम सब्सक्रिप्शन जितना प्रोस्पेक्टस में प्रिस्क्राइब्ड है वो आपको मिल जाना चाहिए। तीसरा, मिनिमम एप्लीकेशन मनी कम से कम पांच परसेंट होनी चाहिए नॉमिनल वैल्यू का, यानी कि जितनी उसकी फेस वैल्यू है उसका कम से कम पांच परसेंट आ जाना चाहिए। ये स्टार मार्क में क्यों किया हूं ये आपको मैं अंत में बताऊंगा, लेकिन ध्यान रखना कि भाई आपको स्टॉक एक्सचेंज की परमिशन, अप्लाई से काम नहीं चलेगा, अप्लाई करके परमिशन लेनी है। मिनिमम सब्सक्रिप्शन जितना प्रोस्पेक्टस में है वो मिलना चाहिए, उस तब तक अलॉटमेंट नहीं होगा, ठीक है। अलॉटमेंट तो यूं भी नहीं होगा, अगर परमिशन नहीं मिली है और फिर भी अगर अलॉटमेंट कर दिया तो इरेगुलर माना जाएगा। और यहां तो थ्री थर्टी नाइन वन में बोल ही दिया, तब तक अलॉटमेंट नहीं करोगे जब तक मिनिमम सब्सक्रिप्शन जितना प्रोस्पेक्टस में है वो नहीं हो जाता। और प्रैक्टिकली कितना होता है मिनिमम, नाइंटी परसेंट।
मिनिमम एप्लीकेशन मनी, यानी कि जितने लोग जितने भी शेयर्स अप्लाई कर रहे हैं, कोई एक भी अप्लाई कर रहा है तो कम से कम एप्लीकेशन वक्त पांच रुपए, यानी कि पांच परसेंट, सॉरी यहां पे पांच रुपए, पांच परसेंट तो कम से कम वो एप्लीकेशन के वक्त मनी पे कर रहा हो, ठीक है जी। और ये अपने को जो भी पैसा आएगा, जो भी पैसा आएगा वो अपने को सेपरेट बैंक अकाउंट पे रखना है। ये भी मार्क कर लो कि अपने को पैसे रिसीव हो गए। समझ में आई क्या बात? तो ये 39 और 40 था। अब उसके बाद ये बताया कि इसको आप कहां इस्तेमाल करोगे एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और वो बताया कि मान लो मिनिमम सब्सक्रिप्शन अगर आ जाता है, अगर रिसीव हो जाता है मिनिमम सब्सक्रिप्शन और मिनिमम एप्लीकेशन, तो आप अलॉटमेंट करोगे। कहां से अलॉटमेंट? ऑफर का एक समय होता है कि भाई आज से 10 दिन तक का ऑफर है, जितने लोगों को अप्लाई करना है कर लो। तो भाई 10 दिन बाद ऑफर क्लोज हुआ, यानी कि ऑफर जैसी क्लोज हुआ पता चल गया मिनिमम सब्सक्रिप्शन मिनिमम एप्लीकेशन सबका दिया। मान लो किसी ने मिनिमम एप्लीकेशन जो 5% है नहीं दिया, उसका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाता है। जिनका बराबर रहता है उनको ही देते हैं। तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन हो गया, जिन जिन लोगों ने मिनिमम एप्लीकेशन कम से कम 5% दिया सब बराबर, ऑफर जैसी क्लोज हुआ आपने अलॉटमेंट कर दिया। तो अलॉटमेंट हुआ ना, वहां से 30 दिन के अंदर विद इन 30 डेज आपको रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट फाइल करना है आरओसी को पीएएस 3 में। किनको लिस्ट ऑफ अलॉटीज, किनको अलॉट किया, उनके ऑक्यूपेशन क्या है, उनका नाम क्या है, उनका एड्रेस क्या है और कितनी सिक्योरिटी आपने उनको अलॉट की है। मान लो मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं हुआ या मिनिमम एप्लीकेशन नहीं आया, तो जिनका मिनिमम एप्लीकेशन नहीं आया तो रिजेक्ट हो जाएगा, दोनों आना चाहिए। तो अगर नहीं आता है, नॉट रिसीव्ड, 39(3 पढ़ रहे हैं, देखो 39(4 पे वो था, 39(3 पे ये, रिटर्न करो उनका अमाउंट जो रिसीव हुआ है। कितने दिन में क्लोज हुआ है ना जब से आपका इशू, वहां से 15 दिन के अंदर रिटर्न कर दो, ठीक है। अगर आप मनी रीपे नहीं करते हो विद इन 15 डेज, कहां से, जब से आपका ऑफर क्लोज हुआ है, इशू क्लोज हुआ है, वहां से 15 दिन के अंदर पे करना है, क्योंकि मिनिमम सब्सक्रिप्शन और मिनिमम एप्लीकेशन नहीं आया। तो जो डायरेक्टर्स इन डिफॉल्ट होंगे, जिनकी गलती है, जॉइंटली एंड सेवरली लायबल होंगे to repay money plus interest at the rate 15% per annum, यानी कि जितना डिले करोगे पैसा तो देना है, उस अमाउंट पे 15% पर एनम इंटरेस्ट के साथ आपको वापस करना पड़ेगा। तो ये था बेटा मोटा मोटा सेक्शन 39 और 40। समझ में आया सर? अब इसके बेसिस में मैं तुमको वापस से लेके चलता हूं क्वेश्चन में। अब क्वेश्चन को पढ़ना आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। क्या बोला है देखो ध्यान से समझो। ए लिमिटेड करके कंपनी है, उसने इशू किए हैं टेन सॉरी एक लाख इक्विटी शेयर सौ रुपए के ईच है, पब्लिक को किया है प्रोस्पेक्टस के through, definitely public offer prospectus के थ्रू होता है। प्रोस्पेक्टस में बताया है, जैसे मैंने आपको बताया था ना, यहाँ पे आपको प्रोस्पेक्टस में बताना पड़ेगा कि आपने कौन-कौन से स्टॉक एक्सचेंज में अप्लाई किया है।
तो इनने बताया है कि हम तीन स्टॉक एक्सचेंज में अप्लाई किए हैं जिसमें से एक ने रिजेक्ट कर दिया, यह बात क्वेश्चन में गिवन है। दूसरा, मिनिमम सब्सक्रिप्शन अमाउंट कितना रखा उनने, पंद्रह लाख रुपए का रखा मिनिमम सब्सक्रिप्शन की कम से कम सब्सक्रिप्शन के वक्त, एप्लीकेशन के वक्त पंद्रह लाख आना चाहिए। और शेयर एप्लीकेशन मनी पर शेयर रखा है कि एप्लीकेशन के वक्त आपको जब आप अप्लाई करोगे तो कम से कम पर शेयर में बीस पे करना है। सौ रुपए का एक है, बीस पे करना है बोल रहा है, बराबर है क्या? सौ रुपए का एक है, बीस पे करना है बोल रहा है अपने को। यानी कि यहां पे ये लोग ने मिनिमम एप्लीकेशन मनी जो है वो बीस परसेंट रखी है, अपने को कम से कम पांच चाहिए थी, उनने तो बीस परसेंट रखी है यहाँ पे, ये अपने को समझ में आ गया। और मिनिमम सब्सक्रिप्शन जो रखा है कि एप्लीकेशन जब आप करोगे तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितना आना चाहिए, पंद्रह लाख का आना चाहिए। ये प्रोस्पेक्टस में तीन बातें लिखी हुई है, ठीक है सर। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि इशू फुल्ली सब्सक्राइब्ड हो गया, पूरा का पूरा सब्सक्राइब, यानी कि पूरा का पूरा एक लाख इक्विटी शेयर के लिए एप्लीकेशन आ गया है, पूरा सब्सक्राइब हो गया है और ए लिमिटेड ने बीस लाख रुपए रिसीव किए शेयर एप्लीकेशन में, बहुत बढ़िया हो गया ये तो। और प्रोसीड भी कर दिया अलॉटमेंट के लिए, यानी कि अलॉटमेंट के प्रोसीजर में बढ़ चुके हैं, वाह जी वाह। अब आपको बताना है, तीन डिस्क्लोजर बताइए, बोले तीन डिस्क्लोजर बताइए जो कि डिसाइडिंग फैक्टर्स है इन अलॉटमेंट ऑफ शेयर्स, और उसका परिणाम, वॉयलेशन तो हुआ होगा कुछ ना कुछ ऐसा कह रहा है, तो उसका क्या परिणाम होगा, क्या कॉन्सिक्वेंसेस फॉर वॉयलेशन क्या होगा। अब आपको यह समझना है। पहली बात तो मेरे को बताओ कि इनने जो अलॉटमेंट के लिए प्रोसीड कर लिया है, क्या वो अलॉटमेंट वैलिड है क्या? क्योंकि मैंने आपको बताया कि जब आप स्टॉक एक्सचेंज को अप्लाई करते हो तो सिर्फ अप्लाई करने से फर्क नहीं है, आपको परमिशन भी लेनी है। अच्छा, आप चाहो तो सिर्फ एक पे अप्लाई कर दो, चाहे एक से ज्यादा पे कर दो। अगर आपने एक पे अप्लाई किया है परमिशन भी मिलनी चाहिए, दो में अप्लाई किया दोनों की परमिशन मिलनी चाहिए, तीन में अप्लाई किया तीनों की परमिशन मिलनी चाहिए। हाँ बिल्कुल करेक्ट। अब यहां पे तुमने तीन को अप्लाई किया है जिसमें से दो ने अप्रूव किया और एक ने रिजेक्ट कर दिया। अच्छा, वो रिजेक्ट कर दिया, तुमने ऑफर भी दे दिया, तुम्हारे सब्सक्रिप्शन भी आ गए, मिनिमम सब्सक्रिप्शन, तुम्हारा application money minimum, minimum application money पांच परसेंट होना चाहिए, अपने भी सब बराबर है, लेकिन परमिशन नहीं मिली स्टॉक एक्सचेंज से। अब बात यहां पे यह आती है भाई और बहनों कि ये जो प्रोसीड कर दिया अलॉटमेंट के लिए, क्या ये वैलिड है? पहली बात तो तीन डिस्क्लोजर कौन से? पहला डिस्क्लोजर, आपने अप्लाई किया है, परमिशन भी मिलनी चाहिए। दूसरा मिनिमम सब्सक्रिप्शन, तीसरा मिनिमम एप्लीकेशन मनी जिसमें पैसा भी आ जाना चाहिए। तो तीन तो डिस्क्लोजर है, बाकी सब अपनी जगह है, लेकिन एक जो अप्रूवल मिलना था नहीं हुआ। तो ये जो आपने प्रोसीड कर दिया अलॉटमेंट के लिए, इसको आप क्या नाम दोगे? इर्रेगुलर अलॉटमेंट।
समझ में आ रही बात? भैया तो इरेगुलर अलॉटमेंट है, क्योंकि आपको आपने तीन को होशियारी दिखा के आपने तीन लोगों को अप्लाई किया, तीन में से एक रिजेक्ट हो गया, जितनों का अप्लाई कर रहे हो उतने का परमिशन अपने को मिलना चाहिए। तो बाकी चीज अपनी जगह सही है, मिनिमम सब्सक्रिप्शन अपनी जगह सही है, मिनिमम एप्लीकेशन मनी अपनी जगह सही है, जितनी भी चीजें जो मैंने स्टार मार्क कराई थी वो सब अपनी जगह बराबर है। लेकिन यहां पे आपने जो स्टॉक एक्सचेंज में अप्लाई किया था तीन में से एक ने मना कर दिया और उसकी मना करने की वजह से आपका अलॉटमेंट क्या हो गया, इरेगुलर। आओ इसकी थोड़ी सी नोटिंग कर लो फटाफट, क्रक्स लिखवा देता हूं, लिखिएगा। As per section 39 no allotment unless amount stated, hint answer है ना, पूरा नहीं लिखवा रहा हूं, stated in prospectus minimum amount कर लो इसको, minimum amount stated in prospectus is या has been subscribed, has been subscribed. दूसरा, sums payable on application received by the company by check or other instrument. तीसरा, amount payable on application shall not be less than 5% of nominal amount. तो यहां तक तो सब ठीक था, 39 की सारी चीजें आपने कंप्लाई कर ली है, लेकिन बात जब आती है सेक्शन नंबर 40 की, तो सेक्शन नंबर 40 में आपने दिक्कत करके लिए। सेक्शन 40 अपने को बोलता है कि भाई आपको सिर्फ अप्लाई नहीं करना है, आपको साथ साथ में परमिशन भी लेनी है। तो 40 के हिसाब से अगर देखोगे तो मैं कह सकता हूं कि कंपनी has proceeded, ये 40 के बेसिस पे लिख रहा हूं, ये 40 का प्रोविजन नहीं है, ऑन द बेसिस ऑफ 40 लिख रहा हूं। Company has proceeded with making the offer of shares, it has violated the provisions of section 40, therefore this shall be deemed to be irregular allotment of shares. I hope आपको समझ में बहुत अच्छे से आ गया है। आगे बढ़ के लेते हैं, जस्ट अ मोमेंट गाइस, आगे बढ़ के लेते हैं। तो 39 और 40 जो मेजर पोर्शन था पार्ट 1 का वो हो गया। प्राइवेट प्लेसमेंट बहुत शानदार तरीके से हो गया। आगे बढ़ रहे हैं, इसको ध्यान से समझ के लेना, प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखो लिखा है जॉन, अ, जॉनसन लिमिटेड है, पब्लिक इशू किया, पब्लिक इशू डेफिनेटली प्रोस्पेक्टस से होगा, वो ओवर सब्सक्राइब्ड हो गया। ओवर सब्सक्राइब्ड यानी कि मान लो आपने 1 लाख शेयर्स इशू किया था, लेकिन बहुत सारे लोग लेने के लिए आ गए, शेयर्स कम पड़ गए और लोग ज्यादा हो गए लेने वाले, तो ओवर सब्सक्राइब हुआ, तो डिफॉल्ट कमिट हुआ by officer of the company, जो कंपनी के ऑफिसर है उनने डिफॉल्ट किया, ठीक है। कंपनी के अंदर कोई भी मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं है, कंपनी के अंदर कोई भी होल टाइम डायरेक्टर नहीं, कंपनी के अंदर कोई भी ऑफिसर नहीं है, और किसी भी पर्सन को बोर्ड के द्वारा दर्जा भी नहीं दिया गया, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं दी गई कि आपका काम रहेगा ये सब अलॉटमेंट को मैनेज करने के लिए। अब अपने पास क्वेश्चन ये है कि भाई डिफॉल्ट तो कर दिया ऑफिसर इन डिफॉल्ट ने, प्रोविजन क्या है मैं आपको ये बताता हूं। सेक्शन 39 का जो प्रोविजन है ना वो अपने को कहता है, एक सेकंड दिखाता हूं आपको प्रोविजन। ये हमने अपनी रेगुलर बुक में सेक्शन 39 खोला, तो सेक्शन 39 को 90% एप्लीकेशन वाली बात, फिर उसके बाद ये सारी बात है। इधर आते हैं अपन फिफ्थ वाले पे, सब सेक्शन फिफ्थ जहां पे पेनल प्रोविजन है, लिखा हुआ है in case of any default under subsection 3, जो भी अगर आप डिफॉल्ट करते हो, ओवर सब्सक्राइब हो जाता है तो अपने को क्या करना पड़ता है, रिटर्न करने पड़ते पैसे। तो देखो वहां पे लिखा हुआ है if the stated minimum amount has not been subscribed and the sum payable on application is not received within a period of 30 days from the date of issue, the amount received shall be returned, जो अपन पढ़ चुके हैं। तो अब ओवर सब्सक्राइब हुआ तो भैया जिनका एक्स्ट्रा पैसा है रिटर्न करना पड़ेगा। तो बस इतना बोला कि भैया डिफॉल्ट हुआ, ये अपने को क्वेश्चन नहीं बोला, कारण नहीं बताया।
कारण नहीं बताया कि डिफॉल्ट क्यों हुआ। ये देखो, default committed by officer in default, officer of the company के द्वारा डिफॉल्ट हुआ, क्यों हुआ ये क्वेश्चन पे नहीं बताया। अब अपन वापस इधर आते और सीधा अपन पेनल प्रोविजन में जाते कि in case of any default under subsection 3 और सबसेक्शन 4 कोई भी आप डिफॉल्ट करते हो तो कंपनी और ऑफिसर जो कि डिफॉल्ट में है वो लायबल होगा पेनल्टी के लिए फॉर ईच डिफॉल्ट, हर डिफॉल्ट के लिए of 1000 rupees for each day during which the default continues और 1 लाख रुपीस जो भी कम है, यानी कि 1000 रोज लगेगा जब तक डिफॉल्ट कंटिन्यू, जब तक आप उनका पैसा वापस नहीं कर रहे हो, ठीक है, या तो 1 लाख रुपए दोनों में से जो भी कम है। अब क्वेश्चन में ही अपने को एक बात और बता के ली हुई है, अगर आपको ख्याल पे आ रहा है, कंपनी में कोई भी मैनेजिंग डायरेक्टर नहीं है, होल टाइम डायरेक्टर नहीं और एनी अदर ऑफिसर भी नहीं है जिसको बोर्ड ने जिम्मेदारी दी कि तुम्हारा काम था ये, डिफॉल्ट तो हुआ। अब प्रोविजन में बोला है कि डायरेक्टर और ऑफिसर इन डिफॉल्ट जो है उनको रोज की 1000 रुपए की फाइन लगेगी और 1 लाख रुपए दोनों में जो भी कम है। अब पॉइंट आता है सर ऑफिसर इन डिफॉल्ट कौन होता है, तो पहले अपने को ऑफिसर इन डिफॉल्ट का डेफिनेशन देखना पड़ेगा, वो अपने को मिलेगा चैप्टर नंबर 1 के डेफिनेशंस में, क्योंकि सेक्शन 2 के अंदर पूरी डेफिनेशन दी है। सेक्शन 2 क्लॉज 60 के अंदर आपको ऑफिसर इन डिफॉल्ट का डेफिनेशन मिलेगा क्लॉज 60 पे। तो ये देखो officer who is in default, तो बोले कौन कौन रहेगा ऑफिसर इन डिफॉल्ट, तो बोले whole time director officer in default कहलाता है, की managerial person officer in default कहलाता है। भाई हमारे क्वेश्चन में ही दिया है कि कंपनी के अंदर ना होल टाइम डायरेक्टर है ना केएमपी है, ठीक है, there is no KMP, such directors और directors as specified by the board, board, board ने किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं दी है। Any person who is charge with the responsibility, सब लिखा हुआ है कि भाई ये सब तो कुछ भी नहीं है। फिफ्थ वाला लिखा है any person in accordance with who advise the board of director, ये भी हमारे क्वेश्चन में मिसिंग है। तो बोले अगर कुछ भी नहीं मिलता ना, ना होल टाइम डायरेक्टर मिलता, ना एमडी मिलता, ना किसी पर्सन को जिम्मेदार ठहराया, तो देखो क्या लिखा है six point, every director in respect of a issue और transfer of any shares of a company, ठीक है, the shares transfer agent, registrar and merchant banker to the issue of the transfer. फिर ये ऑफिसर इन डिफॉल्ट मानेंगे, क्रम वाइज जाना है, 1 है क्या, 2 है क्या, अगर 1 2 3 4 अवेलेबल है सब ऑफिसर इन डिफॉल्ट है, तो जो जो प्रेजेंट है सब ऑफिसर, वो कोई भी नहीं है तो हर डायरेक्टर जो भी इशू और ट्रांसफर ऑफ शेयर्स के लिए जिम्मेदार है वो सब के सब ऑफिसर इन डिफॉल्ट माने जाएंगे। अब अपने क्वेश्चन में अगर अपन वापस आते हैं तो देखो लिखा है ना एमडी है ना होल टाइम डायरेक्टर है ना तो किसी ऑफिसर को बोर्ड ने जिम्मेदारी दी है, तो फिर क्या होगा, कंपनी के अंदर जितने भी डायरेक्टर रहेंगे वो सब के सब क्या रहेंगे, लायबल रहेंगे। तो ये सेक्शन 39 के ऊपर आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया। लिखिए फटाफट, क्रक्स लिखिए, पूरा नहीं लिखवा रहा हूं, ठीक है, चलिए लिखिएगा।
In the given case, in the given case फिर मत लिखो, सीधा क्रक्स लिखो, क्रक्स लिखो। As in company there is no MD, whole time director और any other officer person designated by board with the responsibility of complying with the provisions of the act. Therefore, in such situation, all the directors of the company may be treated as officer in default. ये क्रक्स हो गया बेटा इसका। आगे बढ़ के लेते हैं अपन। बहुत प्यारा क्वेश्चन आया बेटा ये वाला, इसको समझ के लेते हैं। अब ना इसको समझाने के पहले मेरे को छोटा सा आपको एक कंसेप्ट समझाना है, फिर ये क्वेश्चन को अपन समझ के लेते हैं। एक छोटा सा कंसेप्ट अंडरराइटर के बारे से, जो मैं आपको बताया था ना ऊपर कि अपने को ये सब बड़ा बड़ा पढ़ने के बाद अपन अंडरराइटर वाला पढ़ेंगे। तो देखो प्राइवेट प्लेसमेंट हो गया, 39 40 की काफी सारी चीजें हो गई, ये बहुत इंपॉर्टेंट थे बेटा ये दोनों। तीसरा जो है अंडरराइटिंग कमीशन वाला। तो अंडरराइटिंग कमीशन से पहले अपन ये समझते हैं कि अंडरराइटर होता कौन है। अंडरराइटर का रिलेशन बेटा मिनिमम सब्सक्रिप्शन से, जैसे मैंने आपको बताया ना कि कम से कम 90% आपका टोटल इशू का सब्सक्राइब होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो बोला जाता है कि आपका जो इशू है वो फेल हो गया। ठीक है जी। तो मान लो भाई कंपनी ने पब्लिक ऑफर करा, कंपनी ने प्रोस्पेक्टस प्रिंट करवाए, अप्लाई किया स्टॉक एक्सचेंज में, उनकी परमिशन ली, प्रिंटिंग का खर्चा प्रोस्पेक्टस का, स्टॉक एक्सचेंज में अप्लाई करके परमिशन लेने का खर्चा, फिर वही प्रोस्पेक्टस आरओसी को भी फाइल किया जाता है, उसका भी खर्चा। ठीक है। एक्सपर्ट यानी कि प्रोफेशनल जो इसको बनाते हैं उनका खर्चा, प्रोस्पेक्टस के अंदर बहुत सारे डिक्लेरेशन देने पड़ते हैं उनके खर्चे, ये सब लगते हैं। और मान लो आपने पब्लिक इशू लाया 10,000 शेयर्स का, 10,000 शेयर्स में 8000 शेयर सब्सक्राइब हुए, यानी कि 80%। अब 20% सब्सक्राइब ना होने की वजह से, यानी कि 10% बोल लो, क्योंकि 90% मिनिमम सब्सक्राइब होने ही चाहिए आपका टोटल इशूड कैपिटल का। अब वो 10% की वजह से जो नहीं हुआ 90%, आपका इशू फेल, आपका पूरा जो खर्चा लगा प्रोफेशनल का, आरओसी की फाइलिंग फीस, स्टॉक एक्सचेंज, सब गया गड्ढे में। अगर आपको इस चीज से बचना है, आपको यानी कि कंपनी को, तो कंपनी अपॉइंट करती है एक अंडरराइटर को। वो अंडरराइटर कौन होता है सर, क्या करता है? अंडरराइटर का काम यह होता है, यदि कंपनी ने जब पब्लिक ऑफर लाया तो एक समय सीमा होती है 10 दिन, 15 दिन, सपोज एग्जांपल कि भाई ऑफर इतने समय तक ओपन है, जितने लोगों को सब्सक्राइब करना है कर लो। तो सपोज 15 दिन का अपने पास टाइम है, सपोज, सपोज दिख रहा है यार 10 दिन हो गए, अभी तक 10,000 शेयर्स का सिर्फ 7,000 एप्लीकेशन आए, सब्सक्रिप्शन आया। मिनिमम सब्सक्रिप्शन के लिए 2,000 और चाहिए, क्योंकि हमने क्या किया 10,000, 7,000 आया, 2,000 और चाहिए, कम से कम 90% होना चाहिए। तो अंडरराइटर एक मसीहा का काम करता है। वो जब दिखता है कि कंपनी के शेयर सब्सक्राइब नहीं कर रहे और मिनिमम सब्सक्रिप्शन चाहिए नहीं तो इशू फेल हो जाएगा, अंडरराइटर आपके बचे हुए 2000 शेयर्स को लेके मिनिमम सब्सक्रिप्शन को फुलफिल करवा देता है। अगर मिनिमम सब्सक्रिप्शन पब्लिक से ही आ गया तब अंडरराइटर का कोई काम नहीं है। अगर पूरा ही ओवर सब्सक्राइब हो गया आपका इशू तो भी अंडरराइटर का कोई काम नहीं है। तो अंडरराइटर का काम तब आता है जब मिनिमम सब्सक्रिप्शन अपना फुलफिल होते हुए नहीं दिखता है ना, तो अंडरराइटर आता है एक मसीहा के तौर पे, और वो आपके बचे कुचे शेयर जितने जरूरी है मिनिमम सब्सक्रिप्शन को फुलफिल करने के लिए, मीट करने के लिए, उतने शेयर्स वो ले लेता है। उस अंडरराइटर को कमीशन देना पड़ता है कंपनी के द्वारा। वो शेयर्स की कमीशन अलग होती है, डिबेंचर्स की कमीशन अलग होती है। उसके क्या प्रावधान है ये अपन समझ के लेते हैं। तो आप समझना, ये क्वेश्चन को अपन बाद में पढ़ते हैं, पहले अपन जो अंडरराइटर के प्रोविजन है ना, सेक्शन 40 सब सेक्शन 6 में अंडरराइटर के प्रोविजन आते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। सेक्शन 40 सब सेक्शन 6, तो देखो लिखा है, a company may pay commission to any person in connection with the subscription of its securities subject to such condition as may be prescribed. तो नीचे कंडीशन है, तो देखो लिखा हुआ है क्या क्या कंडीशन है बेटा, ध्यान से समझना। लिखा है company may pay commission to any person, <clears throat> किसी भी पर्सन को आप दे दो commission in connection with the subscription और प्रोक्योरमेंट ऑफ सब्सक्रिप्शन, <clears throat> procure मतलब लेना, to its security, whether absolute और कंडीशनल। एब्सोल्यूट और कंडीशनल का मतलब कि भाई देख मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं होगा तो ही देंगे, उसको बोलते हैं conditional, subject to the following condition. तो यहाँ पे जो एनी पर्सन की बात हो रही है, ये एनी पर्सन और कोई नहीं है बल्कि एक वो अंडरराइटर है।
अब एक एक करके देखना। सबसे पहले अगर कंपनी को कमीशन पे करनी है तो आर्टिकल पे परमिशन होना चाहिए, authorise in the company's article of association. पहला पॉइंट, कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में परमिशन होनी चाहिए कि हाँ भाई आप अंडरराइटर को कमीशन दे सकते हो। अगर आर्टिकल पे परमिशन नहीं है फिर भी देना चाहते हो, अल्टर करो, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करो, आर्टिकल अल्टर करो, पहले परमिशन तो चाहिए। कमीशन का जो सोर्स है लॉ मेकर ने उसको रिस्ट्रिक्टेड रखा है, बोले या तो आप किससे दोगे, out of proceeds of the issue. Out of the proceeds of the issue का मतलब क्या है, आपने पब्लिक ऑफर लाया, पब्लिक ऑफर से आपको क्या मिला, पैसे मिले, सब अप्लाई कर रहे होंगे, तो प्रोसीड्स का मतलब यहाँ पे पैसा है। तो आपने जो इशू लाया, पब्लिक ऑफर किया, शेयर्स इशू किए, उससे जो पैसे आए हैं ना उसको बोल रहे प्रोसीड्स। बोले या तो उससे दोगे या तो कंपनी का प्रॉफिट है उससे दोगे, कोई तीसरा सोर्स नहीं है। इसके अलावा तुम बोलोगे कि भाई नहीं हमारे पास लोन लेके हम पैसा दे रहे हैं अंडरराइटर को, नहीं चलेगा। ठीक, तो पहले आर्टिकल में परमिशन, दूसरा सोर्स रिस्ट्रिक्टेड है, प्रोसीड्स ऑफ द इशू से मिलेगा या तो प्रॉफिट से मिलेगा। तीसरी बात, कमीशन कितना होगा, शैल नॉट एक्सीड। अगर बात शेयर्स की, अगर अंडरराइटर आपके शेयर्स का अंडरराइटिंग कमीशन ले रहा है तो पांच percent of the price at which shares are issued, और या तो आपके आर्टिकल में जो रेट दिया दोनों में से जो भी कम है। तो समझ लीजिए, जैसे कि मान लो हंड्रेड रुपीज का एक शेयर है, वो कितने शेयर्स ले रहा है <clears throat> कितने शेयर्स ले रहा है वो, तो मान लो उसको लेने पड़े दस शेयर्स अंडरराइटिंग के लिए और हंड्रेड रुपीज का एक शेयर है, तो इसका पांच परसेंट करोगे तो कितना आएगा, पांच रुपए आएगा, बराबर। अब पांच इंटू दस ऐसे बोल के वो <clears throat> पचास रुपए की कमीशन लेगा। तो देखो लिखा हुआ है ना, पांच percent of the price at which the shares are issued, five percent of the price at which the shares are issued और a rate authorised by the article. मान लो आर्टिकल पे लिखा हुआ है तीन परसेंट एग्जाम्पल के तौर पे, दोनों में कम क्या है, लॉ मेकर बोल रहा है पांच परसेंट और बोल रहा है आर्टिकल पे जो रेट ऑथराइज है दोनों में से जो कम है तो फिर तीन परसेंट ही मिलेगा आपको। और डिबेंचर के केस में two point five percent at which the debenture are issued और as specified in the article, दोनों में से जो भी लेस है, तो मान लो यहाँ पे एक परसेंट लिखा है तो फिर एक परसेंट मिलेगा। ठीक, प्रोस्पेक्टस में आपको बताना है नाम क्या अंडरराइटर का, कौन से रेट में और अमाउंट में आप उसको कमीशन पे कर रहे हो, कितनी सिक्योरिटीज वो अंडरराइट कर रहा है यानी कि ले रहा है। There shall not be paid commission to any underwriter on securities which are not offered to the public for subscription. अच्छा पॉइंट है। मान लो आपने आपकी जो रजिस्टर्ड कैपिटल है, ऑथराइज कैपिटल है, वो दस हजार शेयर्स की है।
यानी कि इतने शेयर्स आप कंपनी के लाइफ टाइम में इशू कर सकते हो। लेकिन कंपनी को अभी पूरे शेयर्स इशू करने की जरूरत नहीं, थोड़े पैसे की ही जरूरत है। तो कंपनी ने 5000 शेयर्स इशू किए पब्लिक को। तो जो शेयर्स पब्लिक को इशू किए उस पर 90% होना चाहिए, बचे 5000 तो आपने पब्लिक को ऑफर ही नहीं किए। तो ये वाले शेयर्स आप अंडरराइटर को नहीं दे सकते जो आपने पब्लिक को ऑफर नहीं किए। जो आपने पब्लिक को ऑफर दिया सिर्फ उसी पे ही अंडरराइटिंग कमीशन मिलेगी। एक कॉपी जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ना आपका अंडरराइटर के साथ कि भाई इतने कमीशन पे करेंगे ऐसा ऐसा, एक कॉपी उसका आपको आरओसी को भी देना है। कब? At the time of delivery of prospectus for registration नहीं, फॉर फाइलिंग है। पहले रजिस्टर करवाना पड़ता था प्रोस्पेक्टस को, अभी सिर्फ फाइल करना होता था। क्या फर्क है सर दोनों में? फाइल का मतलब होता है आरओसी को बस इन्फॉर्म कर दी ये प्रोस्पेक्टस है। रजिस्टर का मतलब होता है आपने आरओसी को दिया, आरओसी जब तक उसको रजिस्टर नहीं करेगा तब तक आप पब्लिक ऑफर नहीं ला सकते थे। तो ये फर्क है रजिस्टर और फाइल पे। ठीक है जी, समझ में आ गया। अब आपको ये सारी चीज समझने के बाद अब आपको मैं यहां पे लेके जाता हूं और ये क्वेश्चन है। तो देखो unique builders limited, unique builders limited का मतलब क्या है? एक कंस्ट्रक्शन कंपनी, नाम से ही समझ में आ रहा है, पब्लिक कंपनी है। उनने डिसाइड किया कि अंडरराइटर को वो 2.5% ऑफ वैल्यू ऑफ डिबेंचर्स का अंडरराइटिंग कमीशन देंगे अंडरराइटर को, लेकिन उनके आर्टिकल में सिर्फ 2% की ही अथॉरिटी है। तो पहला क्वेश्चन, क्या 2.5% दे सकते? मेरे हिसाब से तो नहीं दे सकते, क्योंकि विच एवर इज लेस बोला। अच्छा, उसके बाद क्या बोला है कि कंपनी ने डिसाइड किया बाद में लेटर कि ना हम अंडरराइटर को, क्योंकि हम बिल्डर वाली कंपनी है तो हम अंडरराइटर को कमीशन कैश में नहीं देंगे, हम डिसाइड कर रहे हैं कि हम अंडरराइटिंग कमीशन को फ्लैट के फॉर्म में दे देंगे। यानी कि अंडरराइटर का जो भी कमीशन बन रहा है ना, उसको कमीशन कैश में पे करने के बजाय हम उनको फ्लैट दे देंगे, ये लो रख लो कमीशन में। तो प्रश्न ये है कि क्या वो इस फॉर्म पे, फ्लैट के फॉर्म पे कमीशन दे सकती है क्या? अब इसका आंसर बेटा ऐसा है कि तुमने पूरा प्रोविजन पढ़ लिया सेक्शन 40 क्लॉज 6 का, कहीं पे भी आपको ऐसा दिखा कि रिस्ट्रिक्शन है कि तुम कैश में ही कमीशन दोगे? मैं बोल सकता हूं यहां पे सेक्शन 40 सब सेक्शन 6 जो पेमेंट ऑफ कमीशन की बात करता है वो इस मामले में साइलेंट है कि किस मोड में आप अंडरराइटिंग को कमीशन दोगे। सोर्स के लिए बात की है, मोड की बात नहीं की है। सोर्स के लिए क्या बात किया? सोर्स बोला या तो इश्यू ऑफ प्रोसीड से दोगे या तो प्रॉफिट से दोगे। सोर्स कहां से आएगा, कमीशन का सोर्स क्या है वो बताया कि भाई या तो प्रोसीड से दोगे, प्रॉफिट से दोगे, या तो किससे दोगे, इश्यू ऑफ प्रोसीड से दोगे, यहां से दोगे करके कमीशन के बारे से। लेकिन मोड नहीं बताया किस मोड में दोगे।
समझ में आ रही बात? मोड नहीं बताया, पैसा वहां से लाके पैसा दोगे ये बताया। अब हो सकता है उसी पैसे से जो इशू आया प्रोसीड का उतने का ही आप उनको फ्लैट दे दिए, या उतने का ही आप उनको जो प्रॉफिट है उतने का आपने उनको फ्लैट दे दिया। किस मोड में पे करोगे ये नहीं बताया, बराबर है क्या कि भाई कमर्शियल क्या है वो कैश में करोगे काइंड में करोगे ये नहीं बताया, इस पर साइलेंट है। तो क्या पे कर सकते हैं? मेरे हिसाब से, मेरे एक्सप्लेनेशन के हिसाब से अब वो पे कर सकते हैं। आइए इसका क्रक्स आंसर लिखिए, फुल स्क्रीन कर देता हूं मैं, फुल स्क्रीन में लिख लेते हैं। चलिए क्रक्स आंसर लिखिए। द कंपनी, आपको प्रोविजन लिखना है पूरा जो मैंने आपको अभी पढ़ाया ना कि अंडरराइटर की कमीशन कैसे होगी कैसे होगी। The company may pay the underwriting commission in the form of flats as both Companies Act and the rules do not impose any restriction on the mode of payment, though, दो यानी कि हालांकि the source has been restricted to either the proceeds of the issue, either the proceeds of the issue or profits of the company. I hope आपको ये भी बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो कमीशन वाला भी पॉइंट हो गया बेटा, कमीशन वाले क्वेश्चन भी हो गए। अब ये क्वेश्चन है, report which shall be included in prospectus for the purpose of providing financial information. पता नहीं है क्वेश्चन को क्यों डाला है। आज तक फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के रिलेटेड क्या प्रोविजन रहेगा ये बात अपने ना सिलेबस पे दी है ना सेबी इसको ढंग से प्रिस्क्राइब किया है। बता दूंगा उसका क्या है, रीड कर लेना, बड़ा इजी सा पॉइंट है, कैसे करेंगे वो बता दूंगा, लेकिन करना उसको क्योंकि उसको ना बहुत सारे एमटीपी और आर, एमटीपी नहीं, आरटीपी पे पूछा हुआ था बहुत सारे, और एक आध एग्जाम में वो आया भी है कि प्रोस्पेक्टस में फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड क्या आपको डालना है। तो सेक्शन नंबर 26 आप पढ़ लोगे, वो पूरा आपको छापना है वहां पे, वो हो जाएगा वहां से, ठीक है। अब बात को ध्यान से समझ के लेना, सुदर्शन वाला क्वेश्चन करके लेते हैं। अब अपने को ये क्या क्वेश्चन बोल रहा है ध्यान से समझना। सुदर्शन एक्सपोर्ट्स लिमिटेड डील कर रहा है in export of rubber to specific foreign countries, यानी कि रबर एक्सपोर्ट करता है सुदर्शन एक्सपोर्ट्स कुछ फॉरेन कंट्रीज को। Company was willing to purchase rubber trees in AP state, Andhra Pradesh state में रबर ट्रीज जो होते हैं ना वो परचेज करना चाह रही है, उसका काम ही एक्सपोर्ट करने का रबर, ठीक है जी। प्रोस्पेक्टस इशू किया गया कंपनी के द्वारा जिसपे कुछ इंपॉर्टेंट एक्सट्रैक्ट थे, एक्सपोर्ट रिपोर्ट थी, एक्सपर्ट रिपोर्ट थी and number of trees in AP state, कि भाई कितने आंध्र प्रदेश स्टेट में कितने ट्रीज हैं, एक्सपोर्ट, एक्सपर्ट की रिपोर्ट थी, ये सारी चीज थी। और रिपोर्ट में पता चला कि वो रिपोर्ट अनट्रू है, ठीक है जी। आलोक करके एक परचेजर है शेयर्स के of Sudarshan exports, on the basis of exports reports publish in the prospectus, उनको अब क्या करना है, स्यू करना है, ठीक है। आलोक ने शेयर्स परचेस किया था। Will mister Alok have any remedy against the company, क्योंकि आलोक का मानना है कि प्रोस्पेक्टस में अनट्रू स्टेटमेंट था। State also the circumstances where an expert is not liable. तो क्वेश्चन क्या है भाई साहब कि आलोक के पास क्या रेमेडी है, क्योंकि आलोक का मानना है कि जो भी प्रोस्पेक्टस में एक्सपर्ट की रिपोर्ट थी और जो नंबर ऑफ ट्रीज बताए गए वो जो फैक्ट था वो अनट्रू था। तो अब आलोक के पास क्या रेमेडी है, और एक्सपोर्ट सॉरी एक्सपर्ट की जो रिपोर्ट थी, बार बार ना एक्सपर्ट का एक्सपोर्ट निकल रहा है, एक्सपर्ट की जो रिपोर्ट थी, तो एक्सपर्ट की जो रिपोर्ट है वो भी गलत थी, तो एक्सपर्ट एक्स, एक्सपर्ट भी लायबल रहेगा। और बोल रहा है कब कब एक्सपर्ट लायबल नहीं होता है। तो मैं ना आपको कुछ प्रोविजन पढ़ाना चाहता हूं, पहले प्रोविजन पढ़ लोगे तो इसका आंसर करना अपने को इजी हो जाएगा, ध्यान से समझिएगा। जस्ट अ मोमेंट। हाँ जी, अगर प्रोस्पेक्टस में मिस स्टेटमेंट है, अब मिस स्टेटमेंट का पहले मतलब समझ लो। मिस स्टेटमेंट सिर्फ ऐसा नहीं होगा कि आपने कुछ गलत बताया, कुछ जरूरी बात बतानी थी, अगर आपने वो भी छुपाया भी है ना तो भी वो मिस स्टेटमेंट में आता है। बताता हूं कैसे। जैसे कि मान लो कंपनी को, कंपनी के प्रोस्पेक्टस में लिखा कि कंपनी पिछले तीन साल से डिविडेंड बांट रही है, ठीक है, अच्छी बात है। डिविडेंड कहां से बांट रही है ये नहीं बताया। डिविडेंड कंपनी फ्री रिजर्व से बांट रही थी, यानी कि जो पुराने पैसे कमाए हुए थे ना उससे बांट रही थी। पिछले तीन साल से तो कंपनी को लॉस ही हो रहा है, यानी कि प्रॉफिट का एक रुपए नहीं आया, लेकिन जो जमा पूंजी पहले की थी वो जमा पूंजी, वो जमा पूंजी से निकाल निकाल के डिविडेंड दे रहे थे। अब इसको अपन बोलते हैं ओमिशन ऑफ फैक्ट। भाई ये भी बताओ ना कि तीन साल से लॉस हो रहा है, तुम बस ये बता रहे हो कि तीन साल से डिविडेंड बांटा जा रहा है, कहां से बांटा जा रहा है ये नहीं बता रहे हो, लॉस हो रहा है ये नहीं बता रहे हो, ओमिट कर रहे हो जानबूझ के, तो कुछ गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हो तो ये तो मिस स्टेटमेंट है ही है। कुछ छुपा रहे हो, ओमिट कर रहे हो, जो बताना चाहिए नहीं बता रहे हो, वो भी क्या है, मिस स्टेटमेंट है। तो देखो लिखा हुआ है misstatement is the act of stating something that is false और not accurate, it could either be by commission और बाय ओमिशन ऑफ बोथ, यानी कि कुछ गलत बता रहे हो तो भी मिस स्टेटमेंट, जो बताना चाहिए तो उसको ओमिट कर रहे हो वो भी मिस स्टेटमेंट। दो प्रकार की लायबिलिटी बनती है, क्रिमिनल लायबिलिटी और एक सिविल लायबिलिटी। क्रिमिनल लायबिलिटी का मतलब क्या है, आप जानबूझकर ये हरकत की हो, जानबूझकर आपका इंटेंशन गलत था, आप लोगों का पैसा ठगना चाहते थे, आप फिर हेरा फेरी वाला 21 दिन में पैसा डबल करने वाला आपका स्कीम था, इंटेंशन ही बुरा था तो उसको बोलेंगे कि आपका मेंस रिया था, गिल्टी माइंड था। और जितने भी पर्सन ने उस प्रोस्पेक्टस को ऑथराइज किया कि हाँ भाई इसके बेसिस पे लो, जितने भी, चाहे वो एक्सपर्ट हो, कोई प्रोफेशनल इन्वॉल्व हो, सबके सब क्रिमिनल लायबिलिटी के अंदर कार्रवाई के अंदर जाएंगे। अब बात यह आती है कि सर ये तो समझ में आ गया क्रिमिनल लायबिलिटी होगी अगर इंटेंशन बुरा है, कुछ एग्जांपल दीजिए। एक मेरे पास एग्जांपल है जो मैं मिस रिप्रेजेंटेशन पढ़ाते वक्त देता हूं। एक कंपनी थी जो कि <clears throat> ट्रेन चलाने का काम करती थी, ठीक है, तो उनको पैसे की जरूरत थी, तो उन्होंने पार्लियामेंट एक प्रोस्पेक्टस पे ये लिखा कि भाई हमको परमिशन मिल गई है कि हम स्टीम इंजन, स्टीम इंजन वाला, स्टीम इंजन वाली ट्रेन चलाएंगे। तो स्टीम इंजन वाली ट्रेन चलाने के लिए <clears throat> परमिशन लेनी पड़ती है सबसे पहले पार्लियामेंट से, पुराना केस बता रहा हूं, और पार्लियामेंट की परमिशन लेने के बाद बोर्ड ऑफ ट्रेड की परमिशन लेनी है। तो कंपनी ने क्या किया, पार्लियामेंट को अप्लाई किया, पार्लियामेंट को अप्लाई किया तो पार्लियामेंट से परमिशन मिल गई। बोर्ड ऑफ ट्रेड को कंपनी ने अप्लाई किया, क्योंकि पार्लियामेंट से अप्रूवल मिल जाने से ऐसा नहीं कि आप स्टीम इंजन चला लो, पार्लियामेंट से अप्रूवल मिलने के बाद आपको अप्रूवल लेनी बोर्ड ऑफ ट्रेड से, और उसके बाद आप स्टीम इंजन चला, स्टीम इंजन वाली ट्रेन चला पाओगे। यानी कि स्टेप वन परमिशन लेनी पार्लियामेंट की और स्टेप टू परमिशन लेनी बोर्ड ऑफ ट्रेड की। अगर पार्लियामेंट ही परमिशन नहीं देती है तो फिर बोर्ड ऑफ ट्रेड तक जाना ही नहीं है। अब कंपनी ने पार्लियामेंट से परमिशन मांगी, पार्लियामेंट ने परमिशन दे दी, तो कंपनी के डायरेक्टर को ऐसा लगा कि जब पार्लियामेंट ने परमिशन दे दी है कि तो बोर्ड ऑफ ट्रेड तो दे ही देगा, क्यों मना करेगा। और ऐसे करके प्रोस्पेक्टस पे ये छाप दिया कि भैया हमको सारे अप्रूवल मिल गए हैं स्टीम इंजन वाली ट्रेन चलाने के लिए।
और तब तक बोर्ड ऑफ ट्रेड का अप्रूवल अभी पेंडिंग था, आया नहीं था, और प्रोस्पेक्टस इशू कर दिया। बाद में बोर्ड ऑफ ट्रेड ने उनका जो अप्रूवल है वो खारिज कर दिया, परमिशन नहीं दी। बोले पार्लियामेंट ने दे दिया तो क्या दी, दे, क्या हुआ, हम नहीं देंगे, किसी कारण से नहीं दिया होगा। वो क्या कारण था दैट आई डोंट नो, फिलहाल के लिए वो रेलिवेंट भी नहीं है। अब बोला गया कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने फ्रॉड करने की इंटेंशन रखी, क्रिमिनल लायबिलिटी लगेगी। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने यह साबित किया कि भाई हमारा तो ऐसा था कि पार्लियामेंट ने परमिशन दे दी तो बोर्ड ऑफ ट्रेड तो दे ही देगा, गिल्टी माइंड नहीं था, गलत इंटेंशन नहीं था, कुछ गलत नहीं सोच रहे थे। तो उसके लिए एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या देखो, if he proves who he, जितने भी लोग इन्वॉल्व है उस प्रोस्पेक्टस के इशू में जिसपे मिस स्टेटमेंट है, if he proves that such statement or omission was immaterial or that he had reasonable grounds to believe till the time of issue of prospectus that the statement was true or the inclusion or omission was necessary. अब वो लोग अगर प्रूव कर देते हैं कि भाई वो इमटेरियल है, हमको तो बिलीव था, he has reasonable ground to believe till the time of issue of prospectus, हमको तो लग रहा था बोर्ड ऑफ ट्रेड की परमिशन मिल जाएगी जब पार्लियामेंट की मिल गई है तो, और हमको तो सब सही लग रहा था, हमारा गिल्टी माइंड नहीं था, तो एक्सेप्शन है, आपको क्रिमिनल लायबिलिटी से आप बच जाओगे। एक है सिविल लायबिलिटी। सिविल लायबिलिटी के लिए मैंने यहीं पे नोटिंग की हुई है, आप यहीं से पढ़ लो सिविल लायबिलिटी को। तो देखो, where a person has subscribed for securities of a company acting on any statement included, जो भी स्टेटमेंट जैसे आलोक ने स्टेटमेंट पढ़ के किया, which is misleading and has sustained any loss, वो पर्सन को लॉस हुआ, जैसे आलोक को लग रहा है उसको लॉस हुआ, द कंपनी एंड एवरी पर्सन जो कि डायरेक्टर था उस कंपनी का जब प्रोस्पेक्टस इशू हुआ, who has authorized himself to be named and is named in the prospectus as director, जो खुद को ऑथराइज कर रहा है कि भाई मेरा नाम लिख उस प्रोस्पेक्टस में, और उस प्रोस्पेक्टस में उसका नाम एज अ डायरेक्टर की पदवी में है वो ऑफ द कंपनी, और has agreed to become such director either immediately और after an interval of time, promoter है कंपनी का या पर्सन जिसने ऑथराइज किया है उस प्रोस्पेक्टस को इशू करने के लिए, और एक्सपर्ट रेफर्ड इन सबसेक्शन 5, बढ़ाऊंगा अभी सबसेक्शन 5 26 का जो है, ये सब के सब पर्सन सिविल लायबिलिटी के लिए लायबल रहेंगे, और ये लायबल रहेंगे to compensate every person who has sustain loss और डैमेज, यानी कि जिस भी व्यक्ति को उस मिस स्टेटमेंट की वजह से शेयर्स परचेस करने की वजह से जो डैमेज हुआ है उसको आपको कॉम्पनसेट करना पड़ेगा। ठीक है सर, समझ में आया।
अब इनके लिए भी एक्सेप्शन है, अगर तुम भी प्रूफ कर देते हो that having consented to become director, मैं बोला तो था कि मैं डायरेक्टर बनूँगा, लेकिन मैं अपनी कंसेंट को विड्रॉ कर लिया था उस प्रोस्पेक्टस को इशू होने के पहले। ये जो सेकंड पॉइंट है ना, एक बार मैं आपको वापस से रिपीट करता हूं, आपको कंफ्यूजन ना हो इस पे। देखो यहां पे क्या बोला है अपने को कि या तो तुम डायरेक्टर हो, पहला वाला पॉइंट क्या बोल रहा है, या तो तुम कंपनी के डायरेक्टर हो जब प्रोस्पेक्टस इशू हुआ था, या तो तुमने खुद ही अथॉरिटी दी कि मेरा नाम लिख दो और उसका नाम लिखा गया प्रोस्पेक्टस में एज अ डायरेक्टर, खुद अथॉरिटी दे रहा है himself to be named as director in the prospectus of the company, और एग्री भी किया मैं डायरेक्टर बन जाऊंगा, अभी है नहीं लेकिन बोल दिया मेरा नाम एज अ डायरेक्टर लिख दो मैं बन जाऊंगा, इमीडिएटली बन जाऊंगा प्रोस्पेक्टस इशू होते वक्त या कुछ समय बाद बन जाऊंगा, लेकिन डायरेक्टर बनूंगा, मेरा नाम एज अ डायरेक्टर चढ़ा दो तुम प्रोस्पेक्टस में, ऐसा वो कह रहा है। तो वो कब बच जाएगा, सिविल लाइबिलिटी से भी कब बच जाओगे? अगर प्रूफ कर देते हो कि भाई मैं कंसेंट तो किया था मैं डायरेक्टर बनूंगा, लेकिन मैंने अपनी कंसेंट विड्रॉ कर ली थी प्रोस्पेक्टस इशू होने के पहले और वो मेरी अथॉरिटी और कंसेंट के बिना इशू हुआ है, तो भाई मैं जिम्मेदार नहीं हूं, मेरे को सिविल लाइबिलिटी मत करो। दूसरा, prospectus was issued without his knowledge और कंसेंट, मेरी ना नॉलेज थी ना मेरी कंसेंट थी, ठीक है, और जैसे ही मेरे को पता चला मैंने तुरंत एक पब्लिक नोटिस दे दिया कि ये मेरे अथॉरिटी के बिना हुआ है। कुल मिला के आप ये बता रहे हो कि मैं जिम्मेवार नहीं हूं, मैं डायरेक्टर बनने के लिए बोला था लेकिन कंसेंट विड्रॉ कर लिया था इशू होने के पहले। दूसरा बोल रहा है मेरी अथॉरिटी के और मेरे नॉलेज के बिना इशू हुआ वो, और जैसे ही मेरे को पता चला मैंने पब्लिक नोटिस दे दिया कि भाई मेरे को नहीं पता था, ये प्रोस्पेक्टस मेरी जानकारी के बिना, मेरी अथॉरिटी के बिना हुआ है। तीसरा, उसको भी reasonable ground, reasonable reason believe करने के लिए till the time of issue that the statement was true. जैसे वो जो एग्जांपल दिया ना, इनको लगा कि भाई बोर्ड ऑफ ट्रेड से परमिशन मिल जाएगी, क्या ही गलत लिख रहे हैं अपन प्रोस्पेक्टस में, तो वो तब तक वो बिलीव कर रहे थे। तो ये तीन सिचुएशन में वो सिविल लाइबिलिटी से भी बच जाएंगे। कौन कौन बच जाएगा? डायरेक्टर जिसने कंसेंट किया था वो, एक्सपर्ट, जितने भी लोग को मैंने यहाँ पे आपका नाम यहाँ पे बताया ना, ये सब के सब, ये एक दो तीन चार पांच सिविल लाइबिलिटी से भी बच जाएंगे। अब आते हैं अपन क्वेश्चन में कि आलोक को क्या रेमेडी है। तो ये अगेन सेक्शन नंबर पैंतीस है, कंपनसेशन करना पड़ेगा, इसको अपन दोबारा नहीं पढ़ेंगे। कब एक्सपर्ट लायबल नहीं होगा, तो अपने को देखो बताया हुआ है कि एक्सपर्ट ने अपनी कंसेंट विड्रॉ कर ली, बिना उसके नॉलेज के इशू हुआ, और जैसे ही उसको पता चला उसने क्या दे दी, पब्लिक नोटिस दे दिया। फिर क्या बोल रहा है कि उसको बिलीव था अंत तक, अंत तक उसको बिलीव था अंत तक उसको बिलीव था that the person making the statement was competent to make it and the required by cut, बराबर। ये बत्तीस टू सी अंत तक उसको बिलीव था कि भैया जो भी मैं बातें बोल रहा हूं, जो मैंने आपको यहां पे सरल भाषा में समझाई है ना, वही तीसरे पॉइंट में लिखी है। ये यहां पे रीजनेबल ग्राउंड था बिलीव करने का कि भाई जो मैं बता रहा हूं प्रोस्पेक्टस जब तक इश्यू था हमको लग रहा था वो सच है। तो पहली बात तो ये है कि अगर वो लोग प्रूफ कर देते हैं तो सिविल लाइबिलिटी से भी बच जाएंगे, यानी कि कॉम्पनसेशन देने का भी कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर नहीं प्रूफ कर पाते हैं तो आलोक को कंपनसेशन मिलेगा। आंसर प्रिंटेड है, नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आपको आंसर भी मिल जाएगा। अब मेरी बात सुनना, मेरे को आपको एक लास्ट बात पढ़ा के लेनी है, फिर अपन इस सेशन को कंक्लूड कर देंगे। जो ये वाला क्वेश्चन था ना कि भाई प्रोस्पेक्टस में फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड अपने को क्या-क्या डिस्क्लोजर देने होते हैं, वो मेरे को आपको बताना है। और एक लास्ट बताना है ये वाला, अपन ने अभी तक ये नहीं किया, इर्रेगुलर अलॉटमेंट। मैंने कुछ चीजों को स्टार मार्क किया था, बराबर है, कुछ चीजों को मैंने स्टार मार्क किया था, मैंने बोला याद रखना इसको मैं अंत में बताऊंगा। अंत वाला टाइम आ गया है। एक मेरे को छोटा सा आपको चीज बता के लेना है, जस्ट अ मोमेंट। ये सेक्शन 26 है, 26 के अंदर ना अपने को ये बताया कि क्या-क्या बातें आपको प्रोस्पेक्टस में डालनी है। तो देखो, आपका प्रोस्पेक्टस डेटेड होना चाहिए और साइन होना चाहिए, यानी कि प्रोस्पेक्टस आप कब इशू किए डेट होना चाहिए, साइन होना चाहिए। आपको इंफॉर्मेशन और रिपोर्ट डालनी है ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कौन सी इंफॉर्मेशन कौन सी रिपोर्ट डालनी है, तो बोले वो सेबी प्रिस्क्राइब करेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कंसल्ट करके। अभी तक वो प्रिस्क्रिप्शन आपके सिलेबस पे नहीं है, तो आपको ये इतनी ही बात लिखनी है। आपको एक डिक्लेरेशन डालना है प्रोस्पेक्टस में, नो नॉन कंप्लायंस। जब आप प्रोस्पेक्टस इशू करोगे तो आप एक डिक्लेरेशन दोगे कंपनीज एक्ट का, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट का, सेबी एक्ट का, हमने कोई नॉन कंप्लायंस नहीं किया। कब आपको ये दो चीज प्रोस्पेक्टस में नहीं डालनी है? जब आप प्रोस्पेक्टस इशू कर रहे हो अपने एग्जिस्टिंग मेंबर और डिबेंचर होल्डर को, तो उनको तो भाई ऑलरेडी कच्चा चिट्ठा पता है, वो एग्जिस्टिंग है। पहले जब पहली बार मेंबर और डिबेंचर होल्डर बने होंगे तब आपने बताया होगा, तो उनको जानकारी, अब तो वो जुड़ चुके कंपनी से, तो ये डेट साइन और ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग नहीं देनी है, नो नॉन कंप्लायंस डिक्लेरेशन देने की जरूरत नहीं। एक तब जब एग्जिस्टिंग मेंबर और डिबेंचर होल्डर को आप क्या दे रहे हो, प्रोस्पेक्टस दे रहे हो, तो ये चीज नहीं भी रहेगी, दोनों तो चलेगा। दूसरा, आप प्रोस्पेक्टस इशू कर रहे हो उन शेयर्स और उन सिक्योरिटी से संबंधित जो कि सेम टू सेम है। जैसे पिछली बार आपने जो शेयर्स और डिबेंचर इशू किए थे ना, सेम टू सेम चीजें वापस से वही क्लास की सिक्योरिटी और वही शेयर्स इशू कर रहे हो, तो बोले फिर ये दो चीज बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है, एक्सेप्शन।
प्रोस्पेक्टस आपको आरओसी के पास फाइल करना है, ठीक है, to be issued, prospectus to be issued after filing with ROC. पहले रजिस्टर कराना पड़ता था, अभी सिर्फ फाइल कराना है अपने को। साइन करेगा इसको कौन? डायरेक्टर और प्रपोज डायरेक्टर अगर कोई है तो, ठीक है, या तो उनका एजेंट। एक्सपर्ट जो है ना, जो भी एक्सपर्ट इसको साइन करता है कि हाँ भाई ओके सारी चीजें प्रोस्पेक्टस में, वो एक्सपर्ट वो नहीं होना चाहिए जो कंपनी के फॉर्मेशन, प्रमोशन और मैनेजमेंट में इन्वॉल्व है। मतलब मान लो कोई कंपनी सेक्रेटरी, कंपनी फॉर्म वही किया, वो बंदा एक्सपर्ट नहीं हो सकता। तो बोले expert excluded from making statement, वो स्टेटमेंट देगा, एक एक्सपर्ट का स्टेटमेंट आता है, वो बताता है कि भाई मैंने प्रोस्पेक्टस की पूरी स्क्रूटनी की है और सब बात सही है। लेकिन ये एक्सपर्ट वो बंदा नहीं होना चाहिए, ये स्टेटमेंट उसका नहीं होना चाहिए जो कंपनी के फॉर्मेशन, प्रमोशन और मैनेजमेंट में इन्वॉल्व है, क्योंकि तुम तो बायास हो जाओगे ना, तुम तो कंपनी के बारे से अच्छा ही बोलोगे। तो expert excluded from making statement अगर वो एंगेज्ड है फॉर्मेशन, प्रमोशन और मैनेजमेंट ऑफ द कंपनी में, तो वो बंदा एक्सपर्ट स्टेटमेंट देगा जो फॉर्मेशन, प्रमोशन और मैनेजमेंट में इन्वॉल्व नहीं है। एक्सपर्ट की रिटर्न कंसेंट रहेगी कि भाई मैं अपनी मर्जी से कंसेंट दे रहा हूं और सब सही कुछ है, और उसने अपनी कंसेंट को विड्रॉ नहीं किया है। जब आप आरओसी को एक कॉपी फाइल करते हो ना, तब तक उसने अपनी कंसेंट विड्रॉ नहीं की है। आपको प्रोस्पेक्टस के फेस में बताना पड़ता है कि हमने आरओसी को एक कॉपी डिलीवर कर दी है, और स्पेसिफाई करना है कि प्रोस्पेक्टस के साथ आपको कंपनी के और कौन-कौन से संबंधित डॉक्यूमेंट मिलेंगे। ये प्रोस्पेक्टस के फेस पे बताना है। प्रोस्पेक्टस आपका जब से आपने इशू किया है वहां से, मतलब जब से आपने आरओसी को डिलीवर किया है, ठीक है, वहां से 90 दिन तक क्या रहता है, वो वैलिड रहता है। तो देखो लिखा है prospectus not valid if issued after 90 days of delivery to ROC, यानी कि आरओसी को जब डिलीवर करोगे वहां से 90 डेज के अंदर आपको इशू करना है, उतने के लिए वो वैलिड रहता है, ठीक है। एक स्टार आपको यहां पे मार्क करके लेना है, एक स्टार आपको यहां पे मार्क करके लेना है कि फाइल करना है। अब ये इतने मार्किंग क्यों है, मैंने कितनी मार्किंग कराई आपको ये बताओ। स्टार मार्क एक, जब स्टॉक एक्सचेंज को आप अप्लाई करते हो तो परमिशन भी लेनी है, उसके बाद ही आप ऑफर करोगे। दूसरा मिनिमम सब्सक्रिप्शन, तीसरा मिनिमम एप्लीकेशन, चौथा आरओसी के पास जब आप फाइल कर रहे हो। अगर आप आरओसी के पास फाइल नहीं कर रहे हो, अगर आप मिनिमम सब्सक्रिप्शन नहीं ले रहे हो, अगर आप मिनिमम एप्लीकेशन मनी नहीं रिसीव कर रहे हो, अगर आप स्टॉक एक्सचेंज से परमिशन नहीं ले रहे हो जितनों को आपने अप्लाई किया है, ये जितने नॉन कंप्लायंस किए और उसके बावजूद भी अगर आप शेयर अलॉट कर रहे हो, इसको बोला जाता है इररेगुलर अलॉटमेंट। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि लास्ट में मैं स्टार मार्क के बारे से बताऊंगा। तो ladies and gentleman, boys and girls, irregular allotment कब माना जाता है, इररेगुलर अलॉटमेंट कब माना जाता है, ये कहीं पे भी, जस्ट अ मोमेंट, क्या हो गया इसको।
हाँ जी, इर्रेगुलर अलॉटमेंट कब माना जाता है ये आपको लिखना है। ये कहीं पे भी कंपनीज एक्ट में डिफाइंड नहीं है कि किसको इर्रेगुलर अलॉटमेंट बोलता है, लेकिन क्वेश्चन पूछ सकता है कि इर्रेगुलर अलॉटमेंट किसको बोलते हैं, तो आपको ये चार पांच सिचुएशन आनी चाहिए। ये लास्ट था और ये मैंने आपको बता दिया, लिखिएगा इर्रेगुलर अलॉटमेंट। पॉइंट नंबर वन लिखिएगा इर्रेगुलर अलॉटमेंट में, where a company does not issue a prospectus in a public offer. Public offer कर रहे हो लेकिन प्रोस्पेक्टस इशू नहीं कर रहे हो, as required by section number 23, irregular allotment माना जाएगा उसको। सेकंड, जहां पे प्रोस्पेक्टस आप इशू तो कर रहे हो, वेयर प्रोस्पेक्टस इशूड, ठीक है, by giving misleading information, by giving misleading information, irregular allotment माना जाएगा। कि आपने कानून का पूरा पालन नहीं किया, गलत तरीके से कर रहे हो। तीसरा लिखिए, where prospectus not filed with ROC under section 26(4। Fourth point लिखेंगे, minimum subscription has not been received under section 39. Fifth, minimum amount receivable on application is less than 5%, तब भी इरेगुलर माना जाएगा। Sixth, approval for listing has not been obtained, obtained from one or more recognized stock exchange under section 40 of Companies Act 2013.
हो सो भाई और बहनों, इसीलिए वो सारी चीज स्टार्ट मार्क कराया था कि ये सारी चीजें अगर आप छोटा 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 नॉन कंप्लायंस करते हो तो वो सारी की सारी चीजें इरेगुलर अलॉटमेंट के स्कोप के अंदर आ जाती है। आई होप आपको बहुत फ्रूटफुल लगा होगा ये वाला भी रिवीजन लेक्चर। अच्छा अगर लगा हो तो कमेंट सेक्शन में भावनाएं जरूर व्यक्त कीजिए। अभी भी मैं रात को ही आपके लिए लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ और बहुत ना मन से पढ़ाता हूँ, आपको पता है क्या, बहुत मन से जब रिकॉर्ड करता हूँ ना तो ऐसा लगता है कि आप जब मेरे को सुनोगे ना तो आपको क्या रिएक्ट होगा, कितना समझोगे। तो कई बार दो तीन बार जब समझाता हूँ ना तो आपकी मेंटेलिटी लेके समझाता हूँ, बहुत पेशेंस से, बहुत मन से पढ़ाता हूँ। एफर्ट्स अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छा लग रहा होगा, बहुत हेल्प कर रहा होगा और मेरी बेस्ट विशेज आप लोगों के साथ कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा जाने वाला है। मैं समझ सकता हूं इस बार जब आप स्टूडेंट लाइफ में होते हो ना और जब एग्जाम नजदीक होता है तो ना थोड़ा सा एंशियसनेस आता है, थोड़ा सा स्ट्रेस क्रिएट होता है। मैं बताना चाहता हूं सब के लिए नॉर्मल है, ये होता है कभी-कभी। और यही जो तकलीफें आती है ना, जो परिस्थिति थोड़ी सी पेचीदा होती है ना, इन्हीं प्रेशर और पेचीदा स्थिति में आप बोल्ड बनते हो, आप निखर के बाहर आते हो, आप क्या इतनी तकलीफ झेलने के कैपेबल बन जाते हो ना, तो आप बोल्ड हो जाते हो। तो ये भगवान की ना रीत चल रही है, एक रिवाज चल रहा है, एक, एक प्रकृति चल रही है जिसपे ये उतार चढ़ाव आते रहते हैं। तो ज्यादा टेंशन लेने का नहीं, मस्त से आराम से पढ़ाई करो। मैं बेस्ट एफर्ट दे रहा हूं अपने कि एकदम कम समय में मैं आपको कितना बेस्ट दे दूं। अब जैसे ये जो मैंने आपको चैप्टर कराया, मुझे नहीं लगता इसके स्कोप के बाहर कुछ प्रोस्पेक्टस पे आएगा। आप पिछले एग्जाम के सारे पेपर एमटीपी आरटीपी उठा के देख लो, नस पकड़ा दी आपको। और अगर आप मेरे रेगुलर स्टूडेंट हो तो आपके तो वारे न्यारे हैं, आप तो ऑलरेडी पढ़ रखे हो। हाँ, जो रिवीजन ही देख रहा है उसको थोड़ा अप, अप, अपने से एफर्ट देना पड़ेगा। So that's all from my side. Thank you so much all of you. Take care, bye bye.